लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें करेंशन के लिए को gibi करेंशन केत कैंशन को प्रीएब करेंशन कर आदा थैंशन मदू, लो, ये मेरा उपखार, तुम्हारे प्रेम पत्र, बीते दिनों की यादे न अठा रहा हूँ, इसलिए कि कहीं चलन की वज़े से ये टुक्राया वर्मन का गाफ न कर बैठे, आज तुम पर मेरा कोई अधिकार न रहा, तुम आज पराई हो गई हो, फिर भी इतना कहता हूँ, कि बैद मंतप में अगनी के चारों तर्फ फिर लेते वक्त समझ लेना, कि वो मेरे प्यार की पर चिता है। तुम्हारा केलाज! नहीं केलाज, जहीं! क्यु नहीं? अभी तु खलत बीतर नहीं हुआ! पी पी के घम खलत करना चाहते हो! घम? घम कैसे हो? आज तुम्हारी माधवी पराई हो गई न? सुमनम! जिन्दगी में ना जाने कितनी मादविया आई और कितनी चली गए अफसोस तो सर्फ इस बात का है कि उसकर मामा की तौरत पराई हो गए इस डर्ग को शेराब के शुलू से चलाना चाते हो शबो, माई जुआख लगाता हूँ उसे पुजाना ही जानता हूँ अजुआव और ये है खाघ मैं आ गई हूँ केलाश लेकिन तुम्हारे तुम्हारे चादी होने वाली थी ना होने वाली थी लेकिन मैं लोक लाज के सारे बंधन तोड़कर घर से भागाई हूँ यह तुम्हारे प्यार ने तुम्हारे प्यार ने तुम्हारे खत्म मुझे इतना सास दे दिया कि ब्यामंडप में बैठने से पहले मैं तुम्हारे पास चलियाए सब कुछ छोड़े यह तुम्हें अच्छा नहीं किया मातवी तुम्हारी इस खता के लिए तुम्हारे मामा तुम्हें कभी माफ नहीं करेंगे यह तुम्हारा वक्ती जोश है मातवी जो मुझे मेरे खाल पर छोड़ कर रापस लोट जाओ इसी में हम तोनों की बलाई है ऐसा मत कोओ मेरी बलाई इसी में है कि अब तुम्हारे चर्णों में अपना जीवन बता दू प्यार अपनी जगे है मादवी दौलत अपनी जगे है जिन्दगी के लिए दोना जरूरी है आज तुम कैसी बहकी-बहकी बाते करते हैं मैं सरफ मेरा मतलब है अगर तुम घर से इस तरह भागए तो तुम्हारे मामा तुम्हें बेदखल करतेंगे मादवी मैं तुमसे महापत करता हूँ इसलिए मैं जिक भी बदाश नहीं कर सकता कि तुमeurे साथ किसी किसम की भी बेंचसाफी हो आगर तुम्हारे मामा राजी खुशी हम तुमलों भी शाधी का देते तो अँरों की जायदा थे अगर तुम्हारे नई संदगी की बनाद मतल ज़से करती है अगार तुरुप अप्यास मतगी है मदूई! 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 तर ये है तुम्हारास की दगबाज, फरेदी, दौलत के भूगे अपनी असलियत पर प्यार का पर्दा दाल कर तुम मुझे थोगाते देर है तुम्हारे चेरे से नकाब एक दिन पहरे मत चुआ मुझे जीच मत लोपनी कारी जबाद वे मेरा ना मुझे सुम्हार ना परादे ना परादे, ना परादे ना परादे तुम्हार ना परादे तुम्हार ना परादे तुम्हार ना परादे तुम्हार ना परादे ना परादे अरे देखने में कैसी फोजी लगती थी पर कैसा दुई किलाया को लच्छी नहीं छिच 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 अरे मामा बैचारे तो इस बुड़ापे में कहीं मुद दिखाने की काबिल नहीं रहे कुम्हार आए फ्रेश थाराद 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 पराद मुहमाजी, मुझे माफ कर दो मैंने आज तुम्हारे मान दर्मान को मिट्टी में मिला दिया जो भूल मैंने आज की है, वो भूल ले ही है, पाप है, अफ्राद है मुझे सदा दो, मुए अकला घोच कर अपनी बेहन की निशानी को मिटा दो तो मेरी मौत ही मेरे पाप का प्राइस चेसर तुम बोलते क्यों नहीं मामा जी, बोलो ना, बोलो ना मामा जी अगर भूलता नहीं तो तुम भाबु राज किशन की बांजी मात्वी हो ना, तुम्हारी बारात नोट गए थी, हम ले चले कहीं हाँ, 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 हाँ तुम्हारी बचाना मुझे पुनम्हारी कितने दिनों बात दिथा है तुझे कहा जा रही हो, इसके पता जी क्या नहीं, नहीं पुनम, नहीं ये हाँ मधू, आज से छे महने हुए वो टीप एक्सिदेंट में ओ, भगवान में कितना कठोर है जिन्हें दया चाहिए उन्ही के साथ अन्याय करता है कहा तक का सफर है नहीं निताल, वहाँ मेरी सुस्राल है पहली बार जा रही हूँ सुस्राल? पहली बार जा रही हो? हाँ, मधू उन्होंने अपने पिताजी की मर्जी के खिलाफ शादी की थी मैं तो अब भी न जाती सरफ इसके लिए जा रही हूँ अरे हाँ, मधू तुमने अपने बारे में तो मुझे कुछ बताया ही नहीं सुना था तुम्हारी शादी होने वाली थी होने वाली थी लेकिन नहीं हुए क्यों? लंडी कहानी है, पुनर क्या-क्या बताओ अच्छा ये बताओ तुम कहां जा रही हो? बोलो न आंधी में उड़ते हुए पत्ते को क्या मालू उसे कहां शी कहां भटकना होगा नहीं मधू मैं तुम्हें बेसारा नहीं छोड़ सकती तुम मेरी साथ नहीं तल चलो नहीं पुनर तुम्हेरे सुस्रार वाली क्या कहें लिए कुछ नहीं मैं उनसे कह दूंगी तुम मेरी बहन हो हमारा और कोई सगा संबंदी तो है नहीं इसलिए मैं तुम्हें अपने साथ ले आई हूँ कभी इस जूट का पता चल गया तो ये जूट नहीं है मधू तुम मेरी बच्पन की सहली हो और फिर उन लोगों ने मुझे कभी नहीं देखा वो मेरे लिए अजनभी है और मैं उनके लिए अंजान हम दोनों मिलके सुब्दुब बांट लेंगे और इस मुन्हे का सहारा बनकर जंदगी गुजार देंगे बीबी, चली आपकी गाड़िया रही आती हूँ चलो मधू, तुम मेंसा चलना पड़ेगा चलो ना मधू, क्या सोच रही हूँ यही, अगर तुमारा सहारा न होता मेरा रास्ता क्या होता मेरी मंजिल किदर होती छोड़ो भी इन बातों को आओ, मैं तुम्हें कुछ तस्वीरें दिखाँ यह देखो, मुल्ने की सालगेरा की फोटो और यह हैं हमारे शादी की तस्वीरे कितने सुन्दर से तुमारे स्वामी क्या नाम था उनका शेकर अब तो उनकी यादी जिन्दगी का सहरा बन गई है और यह हैं उनकी चित्थियां जिन पढ़कर ऐसा लगता है जैसे वो हमेशा मेरे साथ हो और यह है मेरे सस्वीरे की चित्थिया लिखा है बहु भगवान ने शयद शेखर को हमसे इसी लिए छीन लिया हो कि हमें हमारी भूल की सजा मिल जाए लेकिन अब तो इतना ही कहना है कि तुम्हारी गोद में हमारे घराने का चिराख है अगर हो सके तो अपने सासोसर को माफ कर दो और बच्चे को लेकर फॉरन चलिया हमारा घर हमेशा तुम्हारा इंतिजार करेगा ऐसा लगता है बहुत ही दुखी मन से लिखा है वहाँ जाने का फैसला करके तुमने बहुत अच्छा किया अगर Holmes वहाँ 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 और लो वहाँ वे मैं कहा हूँ ये अमर्जेंसिय होस्पिटल है और को टेंग का एक्सिजेंट हो गया था एक्सिजेंट पुझन कहा है हम तिसी का नाम नहीं जानते आप ठीक हो जाएं तो खुद देख लिजेगा मैं बिलकुल ठीक हूँ आप कहां जाएं नुचेरिये होहा हुँ बुव टेंग हुँ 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 हुई atos आप कौन है? मैंने की बहुत सिरियस है से अभी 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 उने तीन चेर की कोशिश की थे मैंने नीम पर इंजिशन दिया दाग साथ दल्दी जरी लेखिए, हमारे पास स्टाफ कम है, अब इनी के पास रही पुनम मुझे मार दालो मुझे मार दालो नहीं, पुनम पुनम काम मैं मधू तुम्हारी मधू मधू मनना मनना मुझे शो रहा है वो देखो मेरे लाल मतू मतू मेरे पास आओ मैं तुम्हारे पास हूँ बोलो मैं जा रही हूँ नहीं पूनम, ऐसी बात मत करो, मधू मधू मुझे वचल दो तुम उसको समझा लोगी, उसकी परवरिश करोगी हम दोनों मिलकर उसकी परवरिश करेंगे नहीं मधू, अब वो तुम्हारा और तुम उसकी मा नहीं पूनम, तुम ठीक हो जाओगी, बिल्कुल ठीक हो जाओगी नहीं मधू, नहीं, मेरे पाउ कर चुके हैं पूनम, वो मधू, वो लोग एक अपाहिच को अपने घर की बहु का सम्मान नहीं देंगे मधू, तुम, तुम, तुम वहाँ पूनम बनकर चली जाओ नहीं पूनम, ये नहीं कि नहीं है, मैं ऐसे नहीं कर सकती क्या तुम उसको बे सहारा छोड़ दोगी, क्या तुम मन्य की परवरिश नहीं करोगी, मधू नहीं, पुझा, लेकिन नहीं, मुझे, मुझे बचन दो, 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 मुझे, मुझे, बचन दो जोई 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 जीदी, थैंक यू आप आईएगा आपकी बहन के बारे में हमें बहुत अफसोस है आपका नाम? पूनम और बच्चे का? राजीब यहां से कहा जाएंगी? आपका पता? केर आफ दीवान दीनानार रिटाइज जप्टे कलेक्टर नेक व्यू, नेनिताल राजीब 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 मिचल, मिचल, मिचल! को मिचल, मिचल, को अ. कि वचल, मिचल, को कि अ. अजो डार और घसाल, सकोना है. ठुआ है, यो नुआ है, अुआ है, यो जाज है. झाल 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 हुआ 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 है चाना आपको नेनिताल एख यह रास्त ओल्मोरो जाता है वो टैसे ड्राइवर गलत रास्ते पर लिया आया ऐसे मौसम में आपको अकेले नहीं आना चाहिए थी खेर इस वक्त नेंटल जाना तो नामम्किन है बारिश में पहाड़ी नाले रास्ते पर बहने लगते हैं रास्ता रात पर बंद रहता है थी तो फिर तो फिर मैं घवराये मत मैं या का फॉरस्ट ऑफिसर हूं थोड़ी दूर पर मेरा मकान है अगर आप मुझ पर यकीन हो तो मुना सो गया जी आपको कवीता कभी शोक है जी था कभी तिर पढ़ने का ही नहीं लिखने का भी आखरी गीत लिखा था वो भी अथूरा रहक्या ना कोई तरंग है ना कोई उमंग है मेरी जिंदगी भी क्या एक कटी बतंग है बहुत सुन्दर लेकिन जब से जीवन की सचाई समझ में आई कवीता की कोमल कलपना समाथ हो गया और अब अब तो यहां के घन जंगल खतरनाथ मौसम फू का जानवर ही भले लगते हैं खायर चोड़िए आपसे बात पूछना चाहसता हूं पूछी जब से आप मिली हैं मुझे ऐसे लगता है शायद आपको पहले कहीं देखा है जी ना चाने क्यों कभी कभी किसी को देखकर ऐसे लगता है पहचान पुरानी है क्या ना बताया आपने पूना नैनी ताल में कहा रहती हैं रहती नहीं पहली बार जा रही हूं वहां मेरी ससुराल है सुसुराल है और जा रही ही पहली बार मैं कुछ समझा नहीं जी उन्हो और क्या मैं पूछ सकता हूँ कौन है वो लोग वहां के रिटाइट कलेक्टर दिवान दिनानाजी मेरे ससुर है दिवान दिनानाजी वो लेखवी वाले आपके ससुर याने कि आप शेकर की पत्ली है लेकिन लेकिन वो तो ट्रेन एक्सिडेंट में बच गई कितनी अनोखी बात है है ना यह तो बहुत खुशी की बात है आप मेरी ससुरार वालों को कैसे जानते हैं वो भी तो मेरा अपना ही घर है पिताजी और दिवान जी मूँ बोले भाई है बचमार में शेकर और मैं एक साथ खेले एक साथ बढ़े लेकिन जब बढ़े हुए तो उन दिनों पांच साल की ट्रेनिंग के लिए मैं जर्मनी गया था जब वापिस आया तो पता चला शेकर ने शादी कर ली और फिर वो एक्सिडेंट कितनी अजीव है यह जिन्दगी आज बच्पन के दोस्त की पत्ने को पहली बार देख रहा हूं वो भी वो भी एक विद् आप क्या सूच रहे हैं यही जो लोग मुझे देखकर क्या कहेंगे क्या सूचेंगे क्या कहेंगे आपको देखकर आपकी गोद में अपने खांदान के वारिस को पाकर फूले नहीं समाएंगे और फिर आपी तो उनकी बुढ़ापे का सहरा है चोटे बाबू खाना लगाओं अरे हाँ इन्हें भूट लगी होगी और देखो शंबुकाका यह हमारे घर की मेमानी नहीं दिवान जी के घर की बहुरानी भी है इन्हें या दिवान साहब को कोई भी शिकायत का मौका नही मुम्किन है सुबा होते मां आपको छोड़ाऊंगा अच्छा सुबा मौना काथ आप कहीं जा रहे हैं जी वो मजबूरी है क्लब में अफसनक साथ पार्टी है जहां नहीं पड़ेगा और अगाने में थोड़ी से देर हो जाए तो चिंता मत कीजिए इसे आपना ही घर समझ करने के लिए नहीं पूस्ता पराज अंधरी राज पारिश और तुफान फिर उसमें महमान अगर ऐसे मैंने जाओगो तो कुछ बिगड़ जाएगा शंबु काका पिता जी ने तुम्हें आपैस करने के लिए नहीं काम करने के लिए भेजा है इसलिए हर बात में दखल मत करो चाहिए अपना काम कीजिए जाहिए अपना काम कीजिए बच्पन में बोद में खिलाया सो कुछ नहीं अब उच्वे हुकम चलाते हैं चलो बिटिया तुम तो खाना खालो आओ आओ शम्पू कागा तुमारे साब रोज रात को खर से चले जाते हैं हां बहुत समझाता हो पर नहीं मानते दिन भर काम में लगे रहते हैं और शाम होते ही बेचैन होने लगते हैं कभी कलब में और कभी जंगलों भटकते रहते हैं और शराब में अपना दुख भुलाने की पाथ साल विलायत में रहे फिर भी नहीं पी लेकिन अब अब ऐसी क्या बात हो गई न मानो तो कुछ नहीं और मानो तो क्या नहीं हो गया शराफत के बदले में दोखा मिला तब से मन तूट गया किसने दिया दोखा एक लड़की ने लड़की ने? हाँ बिटिया अब तुमसे क्या चिपाना? इनके पिता ने एक लड़की पसंद की थी लड़की को बिना देखे ये शादी के लिए राजी हो गए फिर क्या हुआ? फिर एक अन्होनी हो गई जब ये बारात लेकर ब्याह के लिए पहुँचे तो लड़की घर छोड़कर भाग चुकी थी जी ये तुम क्या कह रहे हो? वो लड़की राक्षसी होगी जिसने बिना देखे इसे देवता को ठुकरा दिया शादी कहा देव हुई थी? गंगापुर में ये जो महबथ है ये उनका हकाव अर महबूब काजो बस लेते हुए नाम मर जाए मिठ जाए हो जाए हम ना करेंगे प्यार हम ना करेंगे प्यार तूटे अगर साघर नया साघर कोई ले ले मेरे खुदा दिल से कोई किसी के ना खेले मेरे खुदा दिल से कोई किसी के ना खेले दिल तूट जाए तो क्या हो अंजाम ये जो महवत है ये उनका है काम महभूब काजो बस लेते हुए नाम मर जाए मिट जाए हो जाए बदना हम रहने दो छोडो विजाने दो यार हम ना करेंग प्यार हम ना करेंग प्यार आखें किसी से ना उलज जाएं मैं डरता हूँ यारो हसीनों की गली से मैं बुजरता हूँ आखें किसी से ना उलज जाएं मैं डरता हूँ यारो हसीनों की गली से मैं बुजरता हूँ बस दूर ही से करके सलाम ये जो महब्वत है ये उनका है काम और महबूब का जो बस लेते हुए नाम मर जाएं मिट जाएं हो जाएं बजनाम रहने दो छोड़ो भी जाने दो यार हम ना करेंगे प्यार रहने दो छोड़ो भी जाने दो यार हम ना करेंगे प्यार आज बड़े जल दे लाटे जार लटने में थोड़ी से देर होगी देखो अगा पुन्णम जी जाक गई हो तुने कि यह तयार हो जामने छोड़ाओं वो चली गई जाती नहीं तो क्या करती बीचारी मन में क्या सोचती हो गिवान साफ क्या कहें लेकिन कैसे गई कहां गई अ अधने बहुत रोका लेकर नहीं मानी हार के बिरजव मलक्वी वाले के टक में बिठा दी यह तो बहुत बुरा हुआ शम्रू कागा तुम्हे उनके साफ जाना चाहिए था दू हुआ था अग्रोन में रोक दिया मैं क्या करता हूँ लो यह चिथी देगे ने तू जाद लो कमल जी, आपको मेरे कारण जो कष्ट हुआ है, उसे जीवन भर नहीं भूलूंगी, आपकी आखरी कवीता, मेरे ही जीवन गी कहानी है, ना कोई उमंग है, ना कोई तरंग है, मेरी जिंदगी भी क्या, एक कटी पतंग है यही है दिवान साथ की पोठी, बहुत बहुत शुक्रिया काम बजगे साथ लूप, शेकाति मा, बामया, बामया! क्या हुआ भाबजी? तिरासर, यह नास्ता बना है, नमक चुन डाला दाक्तर साब बोले थे, कि नमक आपको नुकसान करे है तो जहाँ उसी दाक्तर को खेया जाके कौन? हरे यह क्या है? कौन है तुम? जी, मैं पुनम हूँ पुनम? आपकी बहू क्या? यह रही आपके चिटे, जो आपने लिखे थे बहू, पुनम, शेकर के बतने? और यह है आपकी अमानत, उनसे निशानी है मेरे शेकर का बेटा? बहू, मैं यह सपना तुने देख रहा हूँ तुम सच कह रहे हूँ हाँ, बापुजी वो, वो ट्रें में अक्सिजन तो मुझसे बच कही जी, मेरे सौभा के है आपकी सेवा करने के लिए और आपके खानदान के वारिस को आपकी कूर में सौपने के लिए बच गई हाँ? आपले मेरे, मेरा लाल, मेरा मुझसे, मेर लाल पला! मेर लाल मेरा मुझसे! Ар Sarah, please, the glass is coming! मुझसे के वो आइर है Ramya,走了 मुझसे के आपके है consistent ओपो माजी, नीचे चल के तो देखो, किती प्यारी बवरानी है, किती असुंदर मुन्ना है, चल लो तू आइना शेकर गमाद, देखो तो बभू आइना, मुन्ना है बभू बभू माजी मुन्ना मेरे शेकर की बत्ते, मेरे बहुत बाची है मुन्ना देखा आपने, भगवान की कैसे अनुखी नीडा है कभी सब कुछ छीन देता, कभी बहुत कुछ दे देता तुम जैसी बहु को ठुकरा कर दो, अन्ने बड़ी धूल की आज हमारा प्रास्टित हो गया तुम आ गई, मुन्ना हो गया हमारी अंदेरे घर में फिस्से हो जाला हो गया क्या अंदर आ सकता हूं? आओ करमल लाओ जीत रहाँ बेटा, बड़े वथे वकपड़ा है देखो तो कौन आया है? शेकर की बहू, उसका बेटा मुझे से मिलने का मुझे मुझे पहली है वो कैसे? इस टेक्सी पर या रही थी उसका ड्रैवर इने लूटना चाहता था मैं पहुंच गया और वो बदमाश भाग गया कल रात बारिश और तुफान होनी के वज़े से मैंने अपनी आठागा लिया था बरबां तुम्हारा भला करें यह इनी के उपकार का फल है बाबुजी जो मैं आपके सामने हू चलो बेटी ठकी हारी आई हो फड़ा आराम कर लो कमल बेटे जाना नहीं रमया कमल बाबु कुछ आए जेकर बहु का बखसा उपर लाना जी माई आओ बहु आओ कमला बहुत दिनों के बाद आयो एक शतन की बाद ही हो जाए चाचा जी खोई जाए हाँ होगा बभू ये शेखर का कमला है वो जब से गया है यहां का सब कुछ वैसे के वैसे रखा है मानू मानू वो कल ही लोटेगा लेकिने सब कुछ मनकबरन है छूटी आशा लाओ बेती इसे अलमारे मेरतू सामने रहेगी तो देख देखर तुम्हें दुख होगा नहीं माजी ये छोड़कर चले गए अब इनकी तस्वीर भी आँखों से उचल हो गए तो चीना मुश्किल हो जाएगा सच कहती हो बहू अब तो पीते दिनों की याद ही जेने का सहारा है अच्छा अब तुम नहा दो लो मैं तुम्हारे लिए नास्था तयार करती हूँ रमया जी बहू के लिए नहाने का पानी रगते है अच्छा माजी एक बात कहों बीबीजी कहो अब से केरना चाहती थी अब मौत का मिला क्या है जी ही कि छोटी बाबु ठीक कहवे थे कि मेरी पत्नी पूनम का चांद है लेकिन अब तो इस चांद पर दाग है कैसी बाते करते हो बीबीजी अच्छा बुल लो घर पसंद आया अभी तो मैं ओफो मैं तो भूल ली गई आपने तो देखा है नहीं आयो मैं बताती हूं यह देखो सामने छील, पीछे पहार इथर उतर हरा बरा जंगर सब कहवे हैं दिवान जी की कोठी नेली ता का मुकट है पर ऐसा लगी है जैसे किसी बैरी की नजर लगी छोटे बाबु खर छोड़के गए तो सदा के लिए चले गए दिवान जी बिमार पढ़ गए पहले कम बोलने थे और बात बात पर गुसा करें जो दो सब चण माजी पहले एक बंगरं दिमाघ थी अभी बम चुकचाब रह में बड़ी बात में माजी कत्ते बुदारी है बीबी जी ये मेरी बैन है बहँन और है एक नंबर की बातों है अल्वगत बहुत बहुत बीबी जी इसकी बातों में नाना कि पके जूटा है काम चोल मालिश कम पारिष जयादा प्रस्टर केता हूं बीबी जी तब सब कम मुझी को करने पड़े अच्छा तब तु बढ़ा अच्छा बेच्छा है या नाम है तिरा शीट पर बीबी जीटू बुला ने उसकाया अब खुदी पारिष करने लगा यह तो मैं भूली गया दिवां साब के जूटों पर पारिष करने इसकाया अच्छा बेभी जाता हूं फिरा उड़ा इसकाया नहीं गया शेकर कि मान तुम भी एक बार बोड़ी बंकर देखो बड़ा मजाएगा बाबुजी, आपका नाश्ता लाई हूँ, अरे भाहू, तुम्ने को तकलिफ की, रमया कहा गई? आपको नाकरों के हाथ का खाना पसंद नहीं है ना, इसलिए सारी चीजे मने खुद बनाई है, खाकर देखिए, शायर आपको पसंद आजाए, पसंद आजाए, जरू पसंद करिंद आख को लोगए है तुम तो एसे खाना ह है मानो चार दिन के भूके हूँ, काशिनाद बड़ी खाए है तुमने, अब यह तुम्हारा ही जिक्र ओ रहा था है ता, ठैनी आप खुल शुना के पहु और मुनना आ हैं, तो सुता सब मिता, यह अ मेरी पहु और ये रामना ओहु और भई वावाव बहु ये हमारे डाक्टर काशीना है डाक्टर कम दोस्जादा भई सच मुझ बहुत सुन्दर बहु तुमारे ए नजर मत लगाव मेरी बहु को और देखो आज मेरा बलड परशा देखने का बजा है अपना देखो अब तो मैंने सोच्टा भी बंग कर दिया कि मैं बीमार हूँ ये तो महुत खुशी की बात है अच्छे देखो ये दवाईयां बंग कर दो और ये तानिक मंगबा लो अरे छोड़ो ना डाक्टर क्या तानिक मंगबाने डाक्टर साब आप चिंता ना कीजे आज से बाबुजी के सारी जिम्मधारिया मुझे पर है मैं टानिक लियाओंगी ये बोतले पैक कर दो और दूसरा पर ब्रैंट आए तो भो भी रख ले पैक पैकेश क्या रखे है चमल माहू मुकेश ने कहिए इसको क्या पता कि आज कर सकाज की ब्लैक मार्केटिंग चल रही है तो सिर्फ ब्लैक में खरी जी जाए जाए जो आप नहीं ब्लैक और वाइट रुखन या ब्लैक डॉट अवे घंचकर क्या फालते बखवाश किये जा रहा है आई है बहिए बहिजी क्या साई आप नमस्ते बहिए नमस्ते तुमने मुझे पहचाना ने मैं राकेश राकेश खट पढ़िया लगनु उनिवस्टी में साथ कात तो पढ़ते थे बीए फाइनल में भूल गी मैं तीन साल लीचे लुड़कने के बाद फिर बीए तक पहुचा था जी मैं तुम अपने चश्मे का नमबर बदल दो ये पूनम जी है दिवान जी की बहुरानी शेकर की पत्नी लेकिन ये कैसे हो सकता है वही चेहरा वही रंगरूप वही आखे वही आवाज इस तरह हैरत में पढ़ने ही कोई ज़रूरत नहीं तुम अगला सैम ही हो रही कभी-कभी एक सी शकल दो इंसानों के भी तू हो सकती है? हाँ होता सकती जवाब नहीं ये रहा आपका समान और ये रहा बिल बिल बाद नहीं जवाब नहीं लोब गंजकर ये विस्पी क्यों तुन्हीं नहीं पैक्ती अब है मच्छर अभी बैक करता हूँ या तुम भी अजीव नुमने हो या आई तो तेरा होना तरह सुनिये एक बात पूछने चाहती हूँ पूछिए जीवन की शान्ती और मन के संतोश के लिए क्या इंसान को जोटे साहरों के जरूत पड़ती है मैं आपको मतलब नहीं समझा संसार में हर आदमी दुखी है अगर शराब दुखों को मिटा सकती तो हर आदमी शराबी बन जाता हूँ नमस्त्रे अब कर बाभू यह रही आपकी विस्की विस्की कैंसल कैंसल तुमार रहे है कॉआ को का बाभू वागो, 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 वागो अपने आगो से न देखता तो कभी यकीन न होता यही कि आपनो इसना के न व्यादा पपने जित्थी, इसलिए खेलना पड़ा कुछ पेर के लिए सब भूल गे इस पागल पने पागल पन? खुशी तुमन की तरण होती है उसे कोई रोपना भी चाहे, तो रोप नहीं सकता कमर बबू, कवीता से मन को बहलाया जा सकता है समझाया नहीं जा सकता जिस मन को दुरभाजने और समाज के बंधनों ने कुछल डाले हो उसे जोटा दिल असा देने से क्या फायदा? आप मन क्यों शक्ति को नहीं जानती जिस मन में सच्छी बापना हो, लगन हो वोर एक बंधन को तोड़ सकता है और जिसके मन में न कोई मंग हो, न कोई तरंग हो जिसका जीवन एक कटी पतन की तरह हो आप ही के कवीता के शब्द है वो मिल्यादूरी का विता है पूरी होकर भी कटी पतन का भागे नहीं बदल सकती जो एक बार अपनी डोर से कट गई उसे दुख के थपे रहना जाने कहां से कहां ले जाए उसकी ना तो कोई दिशा है, ना कोई मरंसित अरे मैं कमल तुम कवा है वाँ वाँ चाचा जी, जुकर आप घर से बाहर तो निकले मैं जबरदस्ती वकिल साहब के हां ले गई थी दौक्र काशी भ्या ने कहा है खड़ा घूमना फिरना शुरू करें वैसे भी उनके इलाज से कावी अच्छे मालो होते है उनके इलाज से खड़े काव बहु की सेवा से आप ठीक कह रहे हैं इनके और मुनने के यह आजाने से घर में काफी रौनक सी आ गई है बाहर सी चागई है आप लोग बैठी, मैं भी काफी भिजवाती हूँ सुना कमल, कैसे आना हुआ क्या हाल है हाल तो फर्स क्लाज अचाचा जी दरसल मैं आप लोग की इन्वाइट करने आया था किसलिए? कल मेरे जनल दिन की छोटी से पार्टी है मैं चलता आप लोग भी आए जेते रहो बेटी बाही जनल दिन बहुत-बहुत मभारक हो लेकिन कमल तुम जानते हो पर सुनती नहीं इनकी नहीं सुनती तुम कह कर देखो शार्त मारी बात मन ले हाँ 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 क्या है अच्छा है चली जाए उसका मन भी बहल जाएगा फिर तो मैं पूरे-पूरे कोशिश करूँ आप देखो तुम भी एक बहुत से कहें नहीं क्या मैं अंदर आसे को आई ये नर्ण मैं आप डिस्टर सलींगे नहीं तो बैठे शुक्रिया दिमांजी अर्पाजी आज के शिकार कर रहे थे मेरी शिकार? क्या बलती हुए मुझसे? क्या रहते आप हरवक घर के चार दिवारी में बंद रहती हैं पासपरूस में बने जाती कुछ आदत से पढ़ दे है कहीं जाने को मनी नहीं करता अगर कोई प्रेम से बुलाए या इन्वाइट करे तो तो मैं हाथ चोड़ कर माफी मांग जोगी लेकिन आप ये क्यों पूछ रहे हैं वो कल लेक क्लब पे मैंने एक चोटी सी पार्टी दी है सुचा था आप से पूछूँगा आप चलने से इंकार नहीं करेंगे देखिए पार्टी में तो जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता मेरे लिए वैसे कोई खास बात नहीं कुछ दोस्त आएंगे कुछ ओफिसर आएंगे दरसल मेरे जन्म दिन के पार्टी है जन्म दिन? मेरी शुक्त आमना है कोरी शुक्त आमना है? आप आएंगी नहीं? मजबूर हूँ वैसे दिवान जी और माजी ने आग्या दे दिये आप राजी हों तो उनने कोई अत्राज नहीं उन्होंने शायद सोचे नहीं होगा कि लोग क्या कहेंगे हो मैंने समझा मापको मना लूँगा अब लोग का कहना आपको अपनों से जादा है तुम्हा फैसला पे छोड़ता हूँ नमस्ते एपी बार्थड़े थैंक यू अरे भाई कमल अब किसका इंजार है हमारे इंजार है हम आगे मैंनी हपी रिकंदो ता दे जन दिन की शुब काम लाई जन दिन मुबारिक ये फूलो के हार की जिये तुम्हाद ये जिया पत्तम इजी है इजी थैंक्यू जवाब नहीं आपने खूपए जाना अफसर लोग हमें इसी खुबसूरत नाम से पुकारते आईए आईए पने जिनास्ते मुझे बस्वास था कि आप जरूर आएंगी आपने जानती आपको यहां पर पातर मुझे कितनी खुशी होजी आई आख पर्चक आप ये है दिवान जी की बहुरानी मेरे बच्मन की दो शेकर की धरम पत्नी आईए प्रश्वार्ट पून और यह है मिस जनी मुझे दली प्रमास भी अजर्वार्ट है हाँ हम तो मिली चुके मैं सुमझता हूं कमल बाबु अब आप जल्दी ते पैदा होई जाए जो मुकेश जनाब जल्दी ते केकाटी है पेट में चुहर कबड़ी जहन रहे है हाँ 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 सुनिया थैंजी उसने शायद आप मेरी बात का बुरा मानगी लेकिन सच कहता हूं माजरी बिलकुल आप जेशी थी हाँ मेरे साथ इसका एक ग्रूपिंग फोटो भी था आप इस तलाश करके रखोंगे वो फोटो जब मिल जाएगा इनने दिखा कर रोलजर में डाल देना तरेक्ट कमल बाभू के कांटी है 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 दोस्तो हम सब की तरफ से कमल बाभू को जनम दिन की हारदिक बताई यानिके मुबारिक बादी एंड कॉंग्रेचुलेशन लेकिन इस खोशी के मौके पर इनसे हमारी प्राफ्णा है कि वो अपनी एक मधूर कवीता अपनी ही मधूरवानी में शंगीत के साथ प्रस्तुत करने की करें करें अब तो आपको कवीता सुनानी ही होगी कमल बाभू अब जब के सामने हो अब जद कर रहे हैं तो सुना दीजी खेर अगर आप कहती है सुना दीजी तोस्तो मेरे कवीता लिखनी छोड़ दी थी लेकिन कुछ दिन हुए तो ऐसे लगा जैसे सोई हुए जजबाद जाग उठे प्यार की उमंगेद में चलने लगी उन उमंगों और जजबाद ने जिस गीत का रूप लिया है आज वही गीत मैं आप लोगों के सामने पेश करता हूँ प्यार दिवाना होता है मस्ताना होता है हर खुशी से हर गम से वेगाना होता है प्यार दिवाना होता है मस्ताना होता है हर खुशी से हर गम से वेगाना होता है शमा कहे परवाने से परे जला जा नेरी तरह जल जाएगा यहां नहीं आ शमा कहे परवाने से परे जला जा नेरी तरह जल जाएगा यहां नहीं आ वो नहीं सुनता उसको जल जाना होता है हर खुशी से हर गम से वेगाना होता है प्यार दिवाना होता है मसताना होता है हर खुशी से हर गम से वेगाना होता है रहे कोई साफर गों में दरे शरम से नजर हजी लाख चुराए कोई सनम से रहे कोई सो परदों में दरे शरम से नजर हजी लाख चुराए कोई सनम से आ ही जाता है जिसके दिल आना होता है हर खुशी से हर गम से वेगाना होता है प्यार दिवाना होता है मसताना होता है हर खुशी से हर गम से वेगाना होता है सुनो किसी शायर ने ये कहा बहुत पूप मना गरे दुनिया लेकिन मेरे महबूप सुनो किसी शायर ने कहा बहुत पूप मना गरे दुनिया लेकिन मेरे महबूप वो छलक जाता है जो पैमाना होता है हर पुशी से हर गम से बेगाना होता है प्यार दिवाना होता है मसताना होता है हर पुशी से हर गम से बेगाना होता है पार्टी की बीर बाहर के बाद रास्ते का ये सुनापन कितना अच्छा लग रहा है सुन्दर कविता की सुखन और मधोर आवास के बंधन से बाहर में किनने की कोशिश कर रही है इसका मतलब आपको मेरा कीत अच्छा लगा सच कह रही हूं अगर आज में नहीं आती तो मुझे कभी पता नहीं चलता है कि आप इतना अच्छा काते है चलिए ऐसा ही सही मुझे खुशी है कि आपको हमारी पार्टी में आने के बाद अच्छा तो लगा मैं तो डर रही थी कहीं आपकी पार्टी में वो नहों जो जो क्या जो हर पार्टी में होता है हंगामा पीपा के बहगना जीवन की शान्ति और मन के संटोष के लिए क्या इंसान को जूटे साहरे की ज़ूरत होती जी राकेश की दुकान में आपने यही कहसा न तब से मैंने शराब का जूटा साहरा हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दिया कोई किसी के कहने से शराब छोड़ सकता है क्या कोई किसी और आप में फर्क है पुनम जी ये ये आपके लिए छोड़ी सी भेट है आपके जनम दून के शुब अवसर पर वहां सब के सामने देने में संकोच हो रहा था ये मेरे लिए सबसे हमें उली भेट है क्योंकि तुमने मुझे दी माफ किजे तुम कह गया आपको अपने से छोटों को हमेशद तुम ही कहा जाता है और फिर तुम में चो अपना पन है वो आप में नहीं आज मैंने तुमसे नहीं पांच सेखिये कुना अपने पन के लिए किसी को अपना बनाना जुरूरी नहीं जिससे भी अपना पन मिल जाए वही अपना है चलो अगर तुमलो हम तुम्हारा हिंशाड करते वह भार्त आपके पार्टी के ती लेए बस वह इस बोराना राग शाधी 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 वो तो ठीक है बेटेँ एक ना एक दिन इस बंदन में तो बंदना ही पड़ेगा लड़की मा के साथ यहां आ रही है देख कर फैसला कर डाले मेरा फैसला पिता जानते हैं आप भी लिख दीजिए कमल को शादी से कोई दिल्चस्पी दे अचले नमस्त अचले लड़का आप कभी नहीं मानेगा पिचारे के साथ होई भी तो बहुत बुरी वो उसको भूल नहीं सकते क्या तो मुसके बारे में जनती हो जी मुझे श्मुका का ने सब कुछ बता दिया था तो बहुत उमें काम करो बातों यहीं बातों उसका दिल टटोलो शायद बाढ़ जाए हम तो उसे समझा समझा कर ठक गए जी देखो बीटी ठीक से पेशाना कमल बहुत अच्छा लड़का है टोट बड़ी ममी लड़के अच्छे बुरे सब एकते होते है मैं उन्हें हैंडल करना खूब जारती भी भचपना नहीं दिखाना बोलोगा बहुत नमस्ते मिटी सखना नमस्ते यहें कमल बाबू नमस्ते तीजी है ना नमस्ते जी खुछ रो बेटा आये यह है नेरी बेटी मनोर्मन प्यार से हम इसे मुन्नी कहते है मम्मी देखे ना मम्मी हमेशे मेरे नाम बिगार कर इसी तरह मुझे चिडाय करती है अब मैं कोई बच्ची थोड़ी हूँ डून्ट वरी बेटा इनसे मिलो यह है मिस्टर कमल सिना हाई हाई मैं तो हमेशे हाती है यह पहली बार आई है पहली बार नहीं, तूस्य बार ममी जब छोटी सी थी लेकिन बडेशी से भी जे पहली बार आई है आप को कैसे से पताचल की आपकी बड़ी ओगी जी आप बड़े मजाक्या मानुँ होते हैं जिया, कभी कोई मजाग कर लिया करता हूँ क्या पीछेगा? चाय मैं भी चाय प्यूँगी आप क्या पीएंगी? इनकी पसंद मैं आपको बतलाता है इनके लिए एक double duty protein ice cream ओ ग्रेट, आपको मेरे पसंद कैसे मालुम हुई? अक्सर बच्चे ऐसी चीज़ें बहुत पसंद क्या करते ओ नॉटी, आप तो अभी सही मुझे छेड़े लगे अब तुम्हें नहीं, तो और किसे छेड़े लगे? तुम्हें समझू, मेरी मुन्नी इन्हें पसंद आ गई? हाँ तो आप समझे कि इनकी मुन्नी ममी, oh don't worry baby, take it easy मुनी जी, शुरू कीजे न Thank you मेरा नम है शबनम प्यार से लोग मुझे कहते हैं शबो तारारूरू झारा, झारारूरू ्बया बाराू झारा讲 जिँ तहातलू īे, बाचातल? कि बfelाराओतल उस रात को दरो नहीं बात है वो राज की पर राजी राजी रहेगा मेरा नाम है शबनम प्यार से लोग मुझे शब्बो कहते हैं तुम्हारा नाम क्या है मिना राज अन्जू या अन्जू या मन्जू निना अन्जू अन्जू या मतो उस रोज रात पर शेनाई बश्टती रही मैं थी तुम थी और वो शर्माओं नहीं दप्राओं नहीं कहूंगे किसी से नहीं जानती हो मेरा नाम है शबनम प्यार से लोग मुझे शबो कहते हैं तुम्हारा नाम क्या है निना मिना अन्जू या मन्जू निना मिना अन्जू मन्जू या मधू प्याम क्या वड्या वा लुम्हारा नहीं हुआ अ अ हुआ अ हुआ अ हुआ कर दो कर दो कर दो कि आंचल पर पढ़े हुए दाफ तो पानी से जुल जाएंगे लेकिन जीवन के आंचल पर पढ़े हुए दाफ को कैसे दो सकोगी माधवी इस जोटी सी भूल की इतनी बड़ी सजा कब तक मिलती रहेगी मैं तुमसे कुछ नहीं मागती लेकिन जो शांती तुमने मुझे दी है उसे मत चीनो माँ मन की शांती तो सच्छे प्रेम में है और प्रेम कोई भूल नहीं आप घर फोन किया तो पता चला आप यहां चली आई चलो देवी और पुजान दोनों के दर्शन एक साथ हो गया अरे यहां कल रात तुम बगार बता ही चली आई लेकिन मैं फच्छ गया उस मुनी और उनकी मम्य के चक्त कर में इसलिए तो चली आई ताकि आप लोग इत्मिनान से बात कर सकें अरे इत्मिनान कैसा उन्होंने जबज़ती खाना खिला कर बेजा रात बाच हो गई थी तर जाकर सो गया मतलब मेरा मतलब है मुनी जी को तो नीन भी नहीं आई होगी अच्छा लेकिन फैसला क्या हुआ पर छोड़ा हुआ फिर तो बताई हो आपकी और मुनी जी की चोड़ी एक दम फर्सक्रास रहे एक दम फर्सक्रास रहेगी बिल्कुल ठीक का आप लेकिन एक बात याद रखिए कि मेरी तंखात कम है और उस मोटी की आईस्क्रीम का ख़ड़ जादा है तुम्हारे चेहरे पर हैसी कितने किलती है पुनम जी कल से एक बात कई बार सोच चुका हूँ क्या कहीं तुम्हारी सुरत की दो डर्किया तो नहीं उतनी दाकिश कह रहा था कल वो बेहुदा डांसर भी बोल रही थी और जी बात यह है कि जिस लड़की से मेरी चादियों हने वाली थी उसका नाम दिगमधू ही था अगर आपको मधू फिर मिल जाए तो क्या आप उसे माफ कर सकेए पूनम आज मुझे उसे कोई शिकायत नहीं है उसके दी हुए दर्द पर किसी हंदर्द का साया पर चुका है किसका तुमारा अच्छा तुमें चलो पूनम मंजल भी एक है डगर भी एक है लेकिन कस्तियां दो है क्या यह मुम्किन नहीं हम तुमें एक साथ चले पूनम क्या यह मुम्किन नहीं है जिस गली में तेरा घर नहो बालमा उस गली से हमें चो गुजरना नहीं जो डगर तेरे दौरे पे जाती नहो उस डगर पे हमें पां रखना नहीं जिस गली में तेरा घर नहो बालमा जिस गली में तेरा नहीं है हर तरफ मुस्कराते यह गलियां सही जिन्दगी में कई रंग रलियां सही हर तरफ मुस्कराती यह गलियां सही जिस चमन में तेरे पग में काटे चुभे जिस चमन में तेरे पग में काटे चुभे उस चमन से हमें भूल जुनना नहीं जिस गली में तेरा घर नहो बालमा हाँ यह रस में यह कस में सभी तोड के तू चली या चुनर प्यार की ओड के हाँ यह रस में यह कस में सभी तोड के तू चली या चुनर प्यार की ओड के या चला जांगा मैं यह जग छोड के जिस जगा याद तेरी सताने लगे उस जगा एक पल भी ठरना नहीं इस गली में तेरा घर नहो बालमा उस गली से हमें तो गुजरना नहीं इस गली में तेरा घर नहो बालमा अज कितने अरसे के बाद घर से निकला हूँ यह फील, वो मंदिल, यह क्लब, सब कुछ दुनिया के लिए वैसे ही है लेकिन शेकर के बाद हमारे लिए कुछ नहीं रहा बाबुजी यह किस्टिया देख रही हो नहीं किस तरह लेहरों के साथ अब खेलियां कभगी है तुम पहली बार नहीं दीनाना तुम ओ, डॉक्टर, आज यह सूरज पस्चम से कैसे निकलाया बहुर में जिद की, सोचाहाच से गूमना शुरू करता तुमने का बहुप तुमने बहुत अच्छा किया गया देख थक था ना कहीं आना, कहीं जाना ना किससे मिलना बीमारी को तो खुद गले लगा रका है तुम तुम रोज काई निया बना लो जी पिल लेक्षे दिल लेगे, बैठो, मैं बैठो, अरे मैं क्या बैठो पहले तुम उठो, चलो सामने कलब है, आओ, तुरा शागल लहेगा, दो चार बाजी आओंगी, पुराने यादोस देखकर खुश हो जाएंगे तुम्हें, नहीं काशिनाथ आप में वहाँ, चले जा दिलानाथ, वाकई तुम्हारी बहुत देवी है, जब से आई ये घर की काया ही पलड़ती, तो इको ने बेटे का गम भी भुला दिया, काशिनाथ, जब मैं इसके बारे में सोचता हूँ, मेरा कलेज आप रटने लगता, कि मेरे बाद इसका क्या होगा, एक बात को हूँ, क अगर तुम्हारी जगा मैं होता ना, तो बहु कि दूसरे शादी कर देगा, डॉक्टर, तो इसमें बिकरने के क्या बात है, बात कैसे नहीं, तुमने ऐसी बात कही क्यों, मैं तुमना खयाल जाहिर किया है, अगर तुम्हें बुरा लगा है, तो माफ कर दो, आओ चलो, और नियुक्त, गला थी, ख्लोणे, रमया, ये ख्लोणे कौन लाया है? तुम्हारे बेटे की लिए तुम्हें लेते की लिए, तुम्हें? यहां से, इसनी चलती, लेकिन मुझे लगेगी देश, जरा हाले दिल सुनाने में, लोनीया, वो मेरे लिए चाय बना रही है, घर में और कोई नहीं है, सच कहता हूं, मदू, बहुत पचतावा है, उस दिन में तुम्हारे प्यार को दो न सका, मुझे माफ करतो मदू, वो मद तुम मर चुकी है, समच लोग को वो कहदाश भी बर चुका है, देखो मदू, मुझे तुम्हारे बारे में सब कुछ मालू हो चुका है, क्यों न हम तुम दोनों मिलकर, एक नए जिन्दगी शुरू करते हैं, बबास बंद करो, मुझे तुम्हारी शकर से नफरत है, निकल पाओ में आके किरा, अगर सर पर किरता ना जाने क्या हो जाता, अठी तरीफ, मुझे केराश कहते है, तूर के रिष्टे में इनकी आंटी मेरी बीवी की मौसी लगती है, आप से मिलकर बहुत हुची हुई, मिस्टर, कमल कहते है, आप पी बताएए ना मिस्टर कमल, चलतर इनकी आंटी ने चांदे खलोने इनके बच्चे के लिए भेजे दी, इसमें मेरा क्या कसूर है, इसमें नराज हुने कौन सी बात है, आप पुनम जी वेद्वा हुई, तो इनकी आंटी ने इनकी बात तक न पूछी, और जा मालम हुआ कि इतने बड़े घराने की भावरान आपका बहुत आसान मांथ हूं, मिस्टर कमल, अगर आप ना होते तो यह तूटता हुआ रिष्टा, नजाने कैसे चुटता है, इंचानल, बैठे हैं, चाहिए हैं, माफ कीजिए, मिस्टर कमल, जैसे डोली में बिठा कर महले से विदा किया हो, उसके घर की चाय तो क्या प नमस्ते, काफी दिल्चस्प और ओर स्मार्ट है आपके रिष्टदार माशे, मेरे कोई रिष्टदार नहीं है, मैं चाय बनासी हूं, कहां गए सब लोग, माजी मुन्य को लेकर मंदर गई है, और बाबुजी डॉक्टर साहब के साथ करे, दरसल मा उनी से मिलने आया था, वो जंदल की ठेके की बात पक्की हो गई, एग्रिमेंट साइन करना था, मुझे अरे तुन्हें हजार बार कहा है शबो, ये ताश के घर मत बनागरो, ये मरूर्स खेल बाद नसीबी लाता है, इसका मतलब है, आज खुश नसीबी ने साथ दिया है, आज तो सरफ दाना ही प्रेंका है मरी जान. मुबारक हो, खाय चुढिया ने? हम, खायेगी नई, तो जायेगी कहा है, सोने की लंका है वह मरी जान. माध्वी के मामो और पुन्म के सासूर की दौलत में जमीन आसमान का फर्क है, और माध्वी में और मुझ में? मरी जान, वो पूल है तूम फल, कि खुश्बूर से दिल भरता है और फल खाने से भूख मिठती है खूल के खुश्बूर लेकर फेंग देते हैं और फल खाने से सेहत बनती है नो मेरी चाहँ इसी बात पर तुमारे हाथो एक चाहँ हो जाए अभी हाजर करें तुम भी क्या चीज़ो शबूर सब को भूल सकता हूँ तुमें नहीं आगे क्या सोचा है उनके बारे में केलाज खुद नहीं सोचता शबूर दूसरों को मजबूर करता है सोचने के लिए मादवी ने क्या सोचा है ये कल शाम को छे बज़े बालूब होगा मैं जानता था तुम जरूर आओगी किस लिए बला मुझे अभी तक तेमर बतले हुए है जनाब के लेकिन सच कहता हूँ इस सफेद लिबास में क्या निकरा है तुमारा शिपाब है चुप रहो लो चुप होगे समझ लो कि मैंने अपने होंट सी लिये और तुम चाहो जिन्दगी भर चुप रह सकता हूँ आखिर तुम चाहते क्या हो सुना है तुम्हारे ससूर आरदस लाग की आसामी मतलब मतलब तरसल मबीत हुवे कल की नहीं आने वले कल की फिकर में हो बात स्रफ इतनी सी है जो दाओ तुमने मारा है उसमें आदा हिस्सा मेरा भी है तुम इतने नीच हो सकते हो यह मैं सोच भी नहीं सकती थी लेकिन याद रखो मैं तुम्हारे इस नापाक एरादे को कभी पूरा नहीं होने दूनी जवाब नहीं तुम्हारा पाक महबत में तु साथ दिया नहीं अब नापा के रादे से भी मुमोना चाहती हूँ चलाओ नहीं सुना है दिवारों के ही नहीं पेडों के भी कान होते हैं अगर किसी को मालूम हो गया कि तुम दिवान साहब की असली बहु नहीं हो तो छोड़ दो, मैं कहते हूँ छोड़ दो मुझे और फिर कभी मुझे से मिलने की कोशिकी तो अच्छा नहीं होगा बहु, जहीं गई थी क्या? यहीं कमपाउं के पीछे जील के किनारे चली गई थी पर बात क्या है? इतनी घबराई भी क्यों हो? वहाँ शायद छाड़ियों के पीछे कोई जंगली जानवर था हाँ, हाँ, जरूर होगा वहाँ सख भेडिया आया करता है हाँ, वो भेडिया ही था बहु, आयंदाग के लिए उधर कभी नहीं जाना बहु, यह पांच हजार रुपए जंगल के ठेके से हैं इसे समाल कर रख दो क्यों, माजी आप ही रख लीजी ना आरे मैं तो एक दो दिन में हरी द्वार जाने वाली हूँ और फिर अपसे यह सब जिम्मेदारी तुम्हारी तो है लो बीपी जी, क्या है कुछ नहीं बीपी जी मैं तो यह पूछूँ के भेडिया छोटा था के बड़ा तुमसे क्या मस्था, जाच अपने काम करें जाती हूँ, जाती हूँ गरम क्यों होती हूँ वाँ वाँ चाशा जी यह क्या के लिए शुरू हो गए नौबद यहां तक पहुच गई भाई तुम आते लो तो क्या करा अले शालू, तुका भाई? नवस्ते ताच जी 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 रहू भाई यह शालू है, कमल की बैर भाईया ने आपकी बहुत तारिफ की है लेकिन जो भी तारिफ की है आप उसे भी जादा सुन्दर है चल है आप लोग पैखे, मैं चाय लाती चाय से काम नहीं चलेगा हम दुखाने का प्रोग्राम बना कराया है साफ बात है जरूर तुम्हारी चाची आज सुभा की गाली से हरदुआर चले गई उनों कलाते तो उनसे मुलापात हो जाते बेका तकलीफ की चाची जी ने घर में देवी जासी बहु है तो फिर तीस यात्रा किया जुरूरत थी हाँ, इसी दिया में नहीं गया जालो, कितने दिन का प्रोग्राम है होली तक का मेरे साथ और भी लड़की आए ये समझ लीजे कि तीन-चार जिन तक का भी बोर करेंगी क्या आप बोर करेंगे और नहीं क्या देखो ना कर सुवा सुवा जाने का प्रोग्राम बनाने कोई बात है भाबी आपको भी चलना पड़ेगा हमारे साथ मैं तो कहीं नहीं जाती और फिर पिकनिक विकनिक मुझे शौक भी नहीं है जोग नहीं तो क्या हुआ अब मेरा साथ तो दे सकती है आप क्यों नहीं अपर रोज तो नहीं आती और तुम भी घर की चार दिवाजी में बन रहती हो चली जाओ तुम्हार दिल बहल जाएगा जाशा जी का कहना ठीक है अब आपके कोई बहाने बाजी नहीं चलेगा फूल जूड़े में लगाते लगाते फैंक्यों दिया मैं तो योही देख रही थी फूल दोई जगा शोबा देता है एक भगवान के चल्णों में दूसरा इस तरीके जूड़े में हर स्ट्री के जूड़े में नहीं एक बात पूछें पुनम पूछे थोड़ देख पढ़े तुम हस खेल रही थी ऐसे लग रहा था जैसे तुमारा बीता हुआ जीवन इस जरने की तरह है उमंग बरा लेकिन आज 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 इस जील की तरह है जो उपर से शान्त है लेकिन इसकी गराईों में न जाने कितने अरमान में चल रहे है पुनम दुनिया में जील की गराईया ही सब कुछ नहीं और भी बहुत कुछ है जैसे जैसे ये फूल जो मुस्कराट देते है और मुर्चा भी जाते है जैसे ये शाम जो मस्ती लुटाती है और रात के अंधेरे में खो जाती है पुनम अगर तुम चाहो तो इस रात के अंधेरे से निकल कर आकाश के उजाले को छू सकती हो इसके लिए मजबूत हाथों के सहरे के जरूरत होती है पवित्र पेमी जीवन का सबसे बड़ा सहरा होता है पुनम भावी जर्मा नीचे है पिकनिक पांटी पीछे आप उपर क्या देख रहे हैं भाई सब पतंग देख रहा था पतंग? हाँ अन्रोमांटिक चारो तरब बहार है, बूलों पर निखा रहे है और कॉफी तयार है, हम आपको बुलाने आए हैं चलिए अरे आप क्यों बनाने लगी कॉफी हम तो आपको पिकनिक पर इंजॉय करने के लिए लाए थे मगर शाद आप हमसे बोर हो रहे हैं बोर तो तो तुम्हारे भरिया हो गै अब इनका कुछ हिलाज करो क्यों, क्या हो? हमारी इंसाज हमके इतनी बुरी है कि हमारी कंपरी छोड़कर कोई एक पतंगी और चफटफ़की लगा कर देखी आप इसे की साइड नहीं लेंगी आप इस रहस्ता कीजिए ना हो सकता है किसी को पतंग बहुत अच्छी लगती हो हमारे मुकाबले में अजी सहाब मालूम तो हो के पतंग में ऐसे क्या खूबी है जो किसी को अपनी और खीच सकती है किसी को अपनी तरफ खीचना तो कोई खूबी नहीं खूबी है किसी की और के जाने पा जो खुबी पतंग में है इंदर दनुष के रंग है कलपना की उडान है हवाओ में जूमती बादलों को चूमती बिजली सी चपल एक सुन्दर नर्त की है ये पतंग मान गए भाईया आज पता चला कि पतंग एक कविता है आपकी क्या राह है भवी होती तो नहीं है मगर उन्होंने कविता बना दी है उसे कविता बना ही नहीं जाती बन जाती है अपने आप जब किसी की सुन्दरता आँकों से आकर मन में समा जाती है सुन्दरता ऐसी होती है जो अपनी नाज़िक डोर से किसी को भी अपनी और खीज़ती है, सब कुछ भुला देती है, मदोश कर देती है, एक खुबसुरत शाम की तरह, एक खुबसुरत जड़ने की तरह ये शाम मस तानी, मदोश किये जा, मुझे डोर कोई खीचे, तेरी और लिये जा ये शाम मस तानी, मदोश किये जा, मुझे डोर कोई खीचे, तेरी और लिये जा दूर रहती है तू, मेरे पास आती नहीं, फोटों के तेरे कभी प्यास आती नहीं ऐसा लगे जैसे के तू, हसके जहर कोई पिये जाए शाम मस तानी, मदोश किये जा, मुझे डोर कोई खीचे, तेरी और लिये जा बाट जब मैं करूँ, मुझे रोक देती है क्यों तेरी मिती नजर मुझे तो देती है क्यों तेरी हया, तेरी शरम, तेरी कसम मेरे होट सिये जाए शाम मस तानी, मदोश किये जा, मुझे डोर कोई खीचे, तेरी और लिये जा तेरी और लिये जाए तक्दीर जैसे कोई खामोश ऐसे है तू तस्वीर जैसे कोई तेरी नजर बनके जुबां लेकिन तेरे पैगाम दिये जाए शाम मस तानी, मदोश किये जा, मुझे डोर कोई खीचे, तेरी और लिये जा खीचे, तेरी जाए लेकिन तेरी जाए तेरी जाए जाए खीचे, जाए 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 अबीबा क्या उंचे ख्यालाद पाए हैं आने की तकलीफ कैसे की देखा दिवान साहब मैंने कहता ता अभी तक नराज होगी अगर मैं तो अपना फर्स पुरा करने आया हूँ और वो भी माधवी के नाम पर माधवी मेरे धर्म पत्नी तुमारी बच्पन की सहली मदू अभी नहीं जाना फिल्हाल तो यह नहीं जा सकती इसकी साहजी भी नहीं है और में तब यह ठीक नहीं रहती मैं तो भूली गया था खिर कोई बात नहीं फिर कभी देखा जाएगा एक मामूली सी सोने की जंजीर भेजी है मुन्य के लिए मादवी ने मेरी धर्म पत्वी ने अरे भाई इसकी क्या दूरती है मैं बच्चे को सोने की चीज़े नहीं पहनाना चाहती बाबजी तुम खुद सोचो फूना बैचारी का दिल टूत आएगा मैं जारी ने बहुत प्यार से हनुमान जी के पाउच छो कर देची है ऐसी बाते बाब तो ले दो आप कहते हैं तो ठीक है बाबजी चलो से, खुदी पहना दो से इतना प्यारा है तुमारा पेटा मत चूँ उसे ठीक है अपने हाथों से तुम ये चेंज से पहना दो काम खोल कर सुन लो मुझे तुमारा यहाना बिलकुल पसंद नहीं लेकिन मुझे यहाना बेहत पसंद है जब मेरे तुमारा कोई संबंद नहीं तो ये आना जाना किसली लिए तोह उसर, पुराना संबंद बडाने के कि मैं तम्हारे इरादे खूब जानती हो तुम मुझा बदनेम करना चाहते हो तुम आफ करना तुम बी तो किसी की मचबूरी के लिए आता है क्यालौश क्या तुमम्च पर ज़रा भी और नहीं आती यह बात ही न मैं हमें शार्क लिया दफा पजाओं और फिर अपने में हो सूरत तुमें कभी नहीं दिखाओंगा सोच लो फिर आजाओ फिर यहाने की कोई सुपत है मेरे पास सिर्फ पांच जार रुपे है किसी की अमाना लेकिन ए सुकरिया है यह जजाकीन मानों अधर मुसीबत नहों तो कभी तुमें तक्रीफ नहीं देदा सोचता हूं तुम कितनी क्रेट हो और मैं कितना सबीख अब तुम जा सकते हो, अपना वादा ना भूलना फिकर मत करो, अब मैं अपनी शक्ति तुम्हे कभी नहीं दिखाऊँगा अच्छा, बाइबाइ और हाँ, याद रखना, ये चेन किसी को जाँच परताल की ये नहीं देना देखने में सोने की, लेकिन हैसली पीदल की विलकु तुमारी तरे, असली बादवी, और नकली फूना हस के है ये लोगे हसने की बाती तो है बाबजी तुम इतने प्यास से लाए और उनने फेग भी कोई बात नहीं हम प्यास से लाए तुम प्यास से रख लो हाई सोने की चीन मुझे दे थी बाबजी इस लिए कि अब तुम हमें अच्छी लगने लगे हो मगर किशी को दिखाने नहीं वरना कोई जनने लगेगा किशी को नहीं दिखाऊंगी बाबजी चुपाकर बक्से में रख दूंगी कब मिलोगी रोमाया क्यों बीबी जी को कोई चित्थी भी नहीं है अरे छोड़ो उने कित्थी कहा हो तुम देख तूद कुपन उफन गाना है तुद दर्वजे पे किशे बाते कर रहें जी मैं किसे बाते कर रहें थीरे मैं तो दर्वजा बन कर रहें जो बाते हैं जोटे कैंगे मुन्ने के तूदे और सब कर ठाने का रहें कुछ वाम कोज भाया शालू तो मेरे लिए काफी लाई भागा कब तक जाने कावगा जाए जब तक काम पुरा ना हो जाए देखो ना, सारा दिन तो पिकनिक बे तुम्हों के साथ पसागा, अब ये कागजा इतने ज़रूर है, अगर सुवा तक नहीं दिये तो गरबड हो जाएगी भाईया, अगर मेरी भाबी होती, तो ये कागज हटा कर तुम्हें हुखम देती, कि चलो चल कर सोजा आप सवेरी जल्दी उठना हो, और तुम ठेट सजाकर रजाय में दो बग्दा, अच्छा, अगर हमारी मा होती, तो तुम्हें समझाती, कि बेटा, अगर एक अंजान बने जा रहा हूं, ये तो शुकर करो कि लड़की शादी से पहले भाग गई, अगर शादी के बाद भाग जाती, तुम्हें किसी को मुझ दिखानी के लाइक ही न रहता, पहले तुम ये बताओ कि तुम्हें मेरी सहेलिया कैसे लिए, अच्छी है, बहुत अच्छी है, फिर वो कौन है, जो भी हो, मैं उसे मना लोगी, पिताजी का अर्मान पुरा हो जाएगा, मुझे मेरी भावी मिल जाएगी, तुम्हारा जीवन सबर जाएगा, कौन है वो, बताओ नो भया, तुम्हें मेरी कसम, उसका नाम है, पुनम, पुनम, शेखर भाया की विद्वा, एक बचे की मा, क्या तुम पागल हो गए हो, क्या दुनिया भर की कुवारी लड़कें मर चुकी हैं, जो तुमने ऐसा सोचा, या फिर विद्वावेश की आर में पूनम ही तुम पर डोरे डालती रही है, लालू, लालू जे मैं कभी सोच में नहीं सकता था, मेरी बेहन, की तुम आजल में परद निक समा सकती, तुम जा सकती हो मेरी जिन्दगी है क्या, एक पटंग है, ना कोई उमंग है, ना कोई तरंग है मेरी जिन्दगी है क्या इसकी बतंब है नो कोई उमन्ब है आश से गिरी में एक बार कट के ऐसे दुनिया ने फिर लग मुझो लूटा है मुझो को कैसे ना किसी का साथ है ना किसी का संग है मेरी जिन्दगी है क्या एक गटी बतंब है ना कोई उमन्ब है सपनों के देवता क्या तुझको करूं मैं अर्पन सपनों के देवता क्या सुझको करूं मैं अर्पन पत जल्की में चाया पत जल्की में उंचाया मैं आसों का जल पर यही मेरा रूप है मेरी जिन्दगी है क्या एक गटी पतंब है मों कोई उमन्द है आपने मुझे बुलाए बाबुची हाँ बैटी इंशुरेंस के पालिसी के काफ़ाद पालिसी के काफ़ाद शेखा की लाक रुपे के पालिसी तुमनों के पुराने पते से लॉट कर आई है यह जहां जहां निशान लगे हैं महां दसख़त कर दो मैं दसख़त कर दो हाँ तुम्हारी नाम तो है तो क्या हुआ आप उनके पिदाजी है आप ही दसख़त कर दीजिए बेटी सरकारी मामलार तो यह समनी चलता लेकिन वो बात यह है बाबुची कि मैं मैं दसख़त करके द्राइवर के हाथ तो कमल के पास भी तो उसकी महां जान पहचान है काम जल्दी हो जाए रहा लो अब क्या करूगी मैं तो उनके दस्तख़त जाए साजी जान पहोस का नतीज़ा क्या होगा जी अब तुमही आखरी आखरी जो तुम्हे निभारी पड़ी जात रखो मैं तुमने मुझे वचन दिया था तुमने मुझे वचन दिया था ये बात हुई ना मदूर्ण सारी पून अपूर्ण मैं सुर्फ इतना चाहता हूं कि जो दाव आज तुमने मारा है उसमें भी आदा हिस्सा मेरा है तोड़ दे मजबूरियों के बंधन तेरी मंजल तेरे देवता के चर्णों में ही है मैं सब कुछ सबस्च बता देमा थो और तरले इतनी जिनगी का आख सी फैसला जिनगा जाख में सबस्क्राइस निक्टाइए सिक्षाब में पीजिने तुमने रहे प्राम पाम। एक जिने कावय जिने के जिने कावय को देखे अरता हूं अहां, इंशान्स कोंगे, प्रादे गुता, पहुना की जवा दो किया है, मैं, मैं, प्रादे, बेख, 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 अग्ष, बेख, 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 बेख पाप जी, आपका खाना तो यहाद है, मुझे भूख नहीं लगिया, क्या बात है, आप ये सवेरे भी कुछ नहीं खाया, एच्छा रोती, कुछ और बना दो, ने, मैंने फैसला किया जब तक मैं जिन्दा हूँ, आपने लिए किसी और को तक्लीफ दो, जा समा आराम करो, ये आप क्या कह रहे हैं, आपकी सेवा करने मुझे कोई तक्लीफ नहीं होती, खुशी होती है, आईए, कुछ खा दीजिए, आईए ना, आईए, बैठिए, बुरा आगी में उस पुरारी दीवार की तरह है, जिसे सब को बच का चलना चाहिए, आपको मेरी कसम, तिद न कीचिये, खाये ना, बाबुजी, अरे वाँ चाचा जी, भाभी तो आपको बच्चों की तरह खाना किला रही है, वो ये भूप तो नहीं जे, मगर जबर्दत आपको बच्चा जी, आपको कागजात आगे हैं, उन्होंने एक नया फ़र्म दिया, इस पर आपको साइन करना हो लाँ, भूजी? जिया, इनकी सिगनिचर वेरिफाय करने के लिए, तो उनको हमेशे अड़ लगा रहता है, और पैसा गलत आजमी कुना मिल जाए, इतना सब आपको की बच्ति मेहोली का तेवार है, बड़ी धूमधाम से मनाया रहा है, शालो की सहली आ रही है, और उनकी जिद्दे तुमें भी आना होगा, लेकिन मैं कैसे जा सकती है, क्यों नहीं भावी? शालो मैं तुमें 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 ठीक का था ना, यह इंकार करतेंगी? नहीं, यह बात नहीं है, बाबुची घर में अकेले हैं और फिर, ओ चाचा जी, आप तु जानते हैं कि हम लोग कल चले जाएंगे, बीज देजे ना भावी को, मैंने कब रोका है, यह गर की बहू है, अपनी मर्जी के मालेग, यहां जाना चाहें जाएंगे, जाना जाएं जाएंगे बढार से की बाएंगे, जाना थचफे दिन् WATози के मालेगा परले जाना हिएंगे! आज न छोड़ेंगे आज न छोड़ेंगे बस हम जोली खेलेंगे हम होली खेलेंगे हम होली चाहे भीगे तेरी चुनरिया चाहे भीगे रे चोली खेलेंगे हम होली अपनी अपनी पिसमत है कोई हसे, कोई रोए कोई हसे, कोई रोए रहने तो ये बहाना क्या करेगा जमाना तुम हो कितनी भोली खेलेंगे हम होली आज न छोड़ेंगे बस हम जोली खेलेंगे हम होली खेलेंगे हम होली दा दा लो दा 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 ऐसे नाता तोड़ गए है मुझसे ये सुक सारे हाँ, मुझसे ये सुक सारे हाँ, जैसे जलती आज किसी बन में छोड़ गए बन जारे हाँ, छोड़ गए बन जारे दुक है एक चिनगारी भरके ये पिछकारी हो आई मस्कों की तोली खेलेंगे हम होली आज न छोड़ेंगे आज न छोड़ेंगे आज न छोड़ेंगे बस हम जोली खेलेंगे हम होली चाहे भी गए तेरी चुनरिया चाहे भी गे रेशोली खेलेंगे हम होली खेलेंगे हम होली हुई है वादी वादी यह क्या किया आपने यह से मिटा जो की यह तो एकमान के संकेत है पुन अंजाने में जो कुलालत वारी मांग में पर गया वो हमेशा हमेशा के लिए सिंदूर बनकर चौटता रहेगा आप अपी तिक सुए नहीं? जब घर की जवान बहु बाहर रंग्रलियां बनाती फिरे तो भूड़े ससुर को नीम कैसे आ सकती है अपजी कुछ दिनों से देख रहा हूं कि तुम अपनी जिंदगी को रंगीमियों से भरने पत्तुली हुई हो यह आप क्या कह रहे हैं? उन लोगा न मुझे जबर्दसी रां डाला मुझे वान नहीं जाना चाहिए था नजाती तो विद्वा की मांग में भरा हुआ गुलाल सिंदूर बनका कैसे चमकता? अपजी आज आज आप अपनी बहु की कौन सी परिक्षा लेना चाहते हैं? मैं तम्हारी असलियत जाना चाहता हूँ मेरी असलियत तो मेरा नसीब है इसने मेरे सب को छीन लिया है और आप उसी नसीब को बनाने के लिए कमल का साहरा यहां आजाती हैं ये कि हमारा रास तम्हार थोका तम्हारा फरेब माधवी मैं तुम्हें देवी समझता था बहु मान कर तुम्हें प्यार से अपनाया था अपने बुढ़ापे का सहारा माना बच्चे की जिंदगी तुम्हारे हवाले कर थी इस घर की मान, मर्यादा, दौला ते ज़द सब कुछ तुम्हारे हवाले कर थी और तुमने तुमने मेरे साथ इतना बड़ा विश्वास गाथ क्यों किया बोलो क्यों किया तुम्हें दौलत चाहिए रुपया चाहिए जाबीर चाहिए चाहिए तुम्हें चाहिए चाहिए तुम्हें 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 अब यहां रॉष्टी नहों सकेगी मैं आप ते ही पिष्टी के सारे तार केश दी थे बदमार बाहर के और जालों में तुम्हारा दीदार नहों सका तक चुके से नंतेरों में आ चुपा जोरूं की तरह किसी के कमरे में आना कहा की शराफत है ए चौर दुसरे चौर से शराफत कब तक आजा तक बहुत तुम्हारे सुसर में मेरे बेज़दी करके मजे खर से बार निकां दिया तो मैंने सोचा मैं उसके पास चाहूं जो कि मरा अपना हूं मैं जानती हूं तुम मेरे रास को आर बनाकर इस घर को लूटना चाहते हूं नहीं मात भी नहीं आज तुम्हारी तौरत नहीं तुम्हारे दिल चाहिए कमीने ने हमेशा के लिए मेरे जीवन छोलों के हवाले कर दिया मेरे अर्मानों को तिनके की तरह आंजियों में उड़ा जिया लेकिन आज मेरे जीवन पर पढ़े हुए सारे परते हट चुके हैं सबको मालूम हो चुका है कि मैं कौन हूं क्या हूं मतू मैं तो बिगड़ी बात कप्राना चाहता था जो हो उसा भूल जाओ भूल जाओ जलील कमीने तो अपने गंदे एरादों से एक स्ट्रीक की पवित्रता को रहना चाहता है लेकिन अभी अभी मेरा वैसला बाकी है मतू मतू से लिए जड़ी जड़ी इन आख ने नजाने कितनी मासूम लड़कियों को तबा किया है आज में आखों को हमेशा के लिए बंद कर दूए मतू हमेशा के लिए मतू से लिए बंद, मतू से लिए आख来 chickens मतू हमें मतू Willज कुछ नहीं, केलाश हारा था केलाश? उस कभी ने किरती हैं मत मैं भी पूस को फोन काता हूँ नहीं बाबुजी, गार की बाद कार मेरा अजेजी है बीबी दी, बीबी जी, मुन्ना चौप के जाग पड़ा, चुप भी मेहोवे पापू, मेरे लाओ नहीτο का बादा आ-ब। नहीन, जब का इसिता कि चुपD नहीन, पाओ Caesar, ब्रोड़ा, लुप बीबी बीबादा नहीम, नहीम, प्युप य६बादा कर दो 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 कर झाल झाल मुझे यकीन था तुम घर से जाने की कोशिश करोगी लेकिन मैं मैं यह से कुछ ले नहीं जा रही हूँ अब को ली ले लेजे जिसकी याद को साथ लेकर जा रही हो वो जब तुम्हारे बारे में पूछेगा तो क्या कोँगा जी जब मुन्ना तुम्हें को कारेगा शेकर की माँ जानना चाहेगी जब लोग पूछेंगे बहु कहां चली गई क्यों चली गई तो क्या जवाब दोगा कह दीजीगा जो असली थी वो मर चुपी है जो नफली थी वो भीद खुरने पर भाग गई लेकिन लोग यकीन नहीं करेंगे कहेंगे बदनानी से बचने के लिए बहु के जाम लगाया चूटी कहानी सुना दी फिर मैं क्या करो मुझ से अफसार नहीं जाता मैं मर जाना चाहती हूं मर तो तुम उसी दिन गई थी जब पुनम बनकर इस खर में आई लेकिन वो नाटक खत्म हो चुका है बाबजी नाटक खत्म को चुका है लेकिन जिन्दगी अभी बाब्ती है अब जिन्दगी में जिन्दर हैने के लिए बाकी क्या रहा है सब कुछ वही है वही मुन्ना है जिसे मा की मंता की ज़रूएत है वही सास है जो तुमें बहु मान का तीरत यात्रा कर रही है और वही ससुर्थ है जो आज अपने खानदान के मान मर्यादा को बचाने के लिए तुम्हारे सामें हाथ पहलाये ख़़ा है बाबुजी आज मादवी को नया जनम देने की कोशिश मत करो पुनम बनकर आएं थी, पुनम ही बनकर लो बाबुजी, आपने मुझे माफ कर दिया कुछ हो? अब मैं कही नहीं जाओंगी कही नहीं जाओंगी मैंने तो सोचा था कि तुम होनी के दिन अपना अस्की बदर कराऊ तो मगर आगा है गुलाल लगवान के जगा मूँ जल्वा कर मेरे जखन तो सूख जाएंगे लेकिद मेरे दिल का घाओ तब ही भड़ेगा जब में उसके अर्मानों को राह करतूँगा हारा हुआ जुआरी और ठुकराया हुआ आशिव हमेशा यही सोचता है शबब उस दिना मैं तुमें माजवी की खबर देती और नहीं तुम करशान होते हैं नहीं शबब तुमने के मुझकर एहसान किया है तुम मेरे रादों को नहीं समझती शबब मैं तो उस दिन का इंतजार कर रहा हूँ शबब उसके अर्मानों की राख को तुम्हेरे मांग कर संदूर बनाओगा आई कर वो तिन जरूर रहाएगा शबब केलाश शारी विपाजी को जीतना चानता है कहीं तुम्हारी ये हार्खी मेरे जिंदगी का बोजने बन जाए मैं सुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली है हाँ केलाश नहीं ये सच है ये सच है शबब इस एक सच से हमारे तमाम इरादे चूटे पड़ जाएंगी हमारे सारे सपने खाके मिल जाएंगे कहलाश शबब तुम मेरी हो, मैं तुम्हारा हूँ लेकिन इस वक्त जालें हमारे जिंदगी में बच्चे की जरूरत नहीं है तुम्हारी फिदर बरकरा रहनी चाहिए तुम्हारी जवानी खूबसूरती उस वक्त तक जब तक कि मैं उस तौरत को अपनी मुठी में नकर लो लेकिन तुम समझते कि नहीं शबब तुम्हे बच्चे चाहिए ना वक्त आने पर सब ठीक हुजाएगा लेकिन इस वक्त नहीं जर्लिंग इस वक्त नहीं आई प्रामिस सब भी कुझ आएगा बुड नियोज मिसेश अबनम आपको जान का खुशी होगी कि आप जानती हूँ मैं माँ बनने वाली हूँ लेकिन मैं बनना नहीं जानती ऐसा क्यों? शायद आप नहीं जानती मेरा प्रॉफिशन डांस करना है अगर आपको अपने पेशे से इतना ही प्यार था तो आपने किसी अधर बसाया क्यों? जिन्दगी की कोई मजबूरी भी तो हो सकती है आपको मेरी मदद करनी ही होगी मेरा काम जिन्दगी देना है जिन्दगी लेना नहीं अब आप जा सकती है मैंने कहाना कि आप जा सकती है क्या प्षब दूब उसने इंकार करती है मैंने सब गली में दिए लेकिन पैसों के लिए उसने अपना उसनों तोड़ना नहीं चाहा खेर परिशार होने की जरुड़त नहीं सब बंदबस हो जाएगा तुम चलो मैं कुछ और चकर चला के आता हूँ जाएगा जाएगा नहस्ते चारे जी आवेटाव मैं तुम्हारे इंदार कभागा कैसे आथ चारे जी तब्रेत ठीटेते ना बढ़ापा खुदे बीमारी से बेटा कल का क्या भरोसा इसलिए मैं चाहता हूँ के जीते जी अपनी एक जीमेदारी पूरी करको कैसी जीमेदारी बहु की कभी-कभी सोचता हूँ मेरे बाद उसका क्या होगा ऐसी बाते मत किजी चाशाजी अभी तब अच्छे हैं और फिर हम लोग भी तो आपके पराई नहीं मैं तुमसे यही सुनना चाहता था बेटा क्या ऐसा जी हो सकता है कोई भला या शरीफ लड़का मेरी बहु का हाथ साम सके तो क्या आप आप उनकी दुबारा शारी करना चाहते हैं हाँ कमल जो मैं बहु के बारे में सोचता हूँ तो मेरा दिल भराता है बगवान ने कितना बलाल न्या किया आप उसके शाथ में इस उम्र में सुहागने का संदूर मिटा जिया एक बात कहूं चाचा जी कहो बिटा अगर अनजाने में किसी लड़के ने किसी विद्वा की मान में संदूर पर दिया ओ और उस लड़की ने उसे सुहिकार कर लिया हो तो क्या उन दोनों की शादी हो सकती है? क्यों नहीं? अगर दोनों लाजवी हो तो दोनों हो सकती है तो पुलड़का मैं हूँ और लड़की पुनम है कमल, क्या तुम सच कहे दो? आज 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 जी अगर आप उनम का हाज, मुझे सौछने के तयार है, तो मैं अपने आपको भागिशानी समझे बेटा, मेरे लिए इससे बढ़का खुशी की बात और प्याहो कि तुम आज ये विश्नो को तार देतो, मैं और ज्यादा इंदाद नहीं कर सकता जा पेटा चलती जाओ, जाओ पुल्ण आप कहा खोई हो ये देख रहे थी उस कत्योई पतन को कहा जाकर किरेगी, क्या होगा उसका होगा क्या, कोई दिलेर आगे बढ़ेगा, समाल लेगा उसे क्या चाने, कई हवा के जोगे और पेडों की डालियां उसके टुक्रे टुक्रे नतर डाले ऐसा कभी नहीं हो सकता गुनम वो देखो, मालिक लड़के नुसे सबसे बचाकर हासी कट लिया अब वो अपनी नई दोर में बांदेगा उसे खुल आकाश में उड़ाएगा अब वो उसकी है उसे कभी कटने नहीं देगा फिर भी वो कहलाएगी तो कटी पतत तो क्या हुआ, कोई दोशनी उसमें, कोई कमी नहीं फिर आकाश में उड़ेगी नई दोर के साथ, नई बंदन के साथ बांदीजा को? मैं? उसी तरह मैं भी अपनी पतं को नई दोर से बांदूँगा आपकी पतं? तुम हाँ पुलो मैं तुम्हे अपना बना कर एतने अचीवन देना चाहता हूँ कमल कुनन चाचे इसमेल अपने दिल की बात पहती है उन्होंने पिताजी को तार देने के लिए कहा है उन्होंने आते सब कुछ तै हो जाएगा चाचे जी हमारे ब्याका पैसला कर चुके है सचे सचे नए देना ना स्मय मारो होता तुम सचे आगाई हो अजे तो बिद्वा दूसरा बच्चे की मान मेरे बेटे गले बांग कर कौन सी दुश्में नितालो मेरे साथ तुम्हारा दमाद तो खराब रही हो किया है बिना तोले पर्खे एक लक्ष्मी ऐसी बेटे को ठुका गए ये लक्ष्मी तुम्ही को मुभारिक हो दिन राद पूजा किया करो मुझे क्यो आव बेटी आओ ये हैं कमो के पिता जी मिश्ण बर्शाद मेरे जिगरी दोस्ट पाईयों से भी दाना जी तुर बेटी ये चाय नहीं पीते हैं ये चाय घापे है मैं पिलागा क्यों चक्राद है इतनी संदर और शुशिल कम्या देख कर ये बात नहीं दी लनाथ ऐसा लगता है कि मैं तुमारी बभू को पैचानता हूँ मैंने इस नहीं देखा है तुम्हारा ख्याल ठीक है विश्टी ये मेरी बहू नहीं तुम्हारी अमालत ही मेरे पास क्या? आँ मेरी बहू तो मर गए ये तुम्हारे दोस राजकिशन के भानजी माधवी है माधवी? लेकिन वो तो शाली के मंदब सभाग गए थी उस एक भूल के लिए वो काफी सजा भुगच चुकी है ये रहा उसका खत जो उसने कमल को लिखा था इसे पढ़ने के बाद तुम्हें मालब हो जाएगा कि वो गंगा जल की तरह पविट और चाननी की तरह उचली है विश्टू हमने शाइज जिन्दगी में कोई पुन का काम नहीं किया आज मौका है दो बिश्टूरी आत्माओं का मिला दें और पुन कमा दें देना माल, क्या कमल को सब मालू है नहीं, और ना मालू होना चाहिए ये राज-राज ही रहे तो अच्छा है ये रही तुम्हारी पसंद की चीज अला करना लो, मुमीठा करो आज नहीं मुमीठा करना रदियाना, तुम्जी भाओ तुम्हारी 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 अँछ मुटब बादो को इते हम इस अई है है कित आच्छ आच्छ चैने यह मिरे लिये की अई है पिंग अन्गर लोगो ब्लावी तो तो प्याच्हा लाख साभी प्राइब इत्पनी ज़ाओे ज़र भी अई एवी इख घू आचू़, आचू़ अब म्hmen करणा हुआ ही! मैं पिश करें दूसे लेखें, शक्र मिं ऐरे! ऑब सबसे ऐस सुज़ों थ्धिए! है स्वाने ऊपर निमर चाया है! कर दो किसे बादे करें थे बोल बोल क्यों है था मुझे क्या मानूम आया थोड़ से लागया आया थे लागया पाप जी शेकर की मां का तार आया है वो कल सुबह की गाली से आ रही है अच्छा हाँ और मैंने कमल को फोन कर दिया है कि वो स्टेशन से ले आया है दूद पिलिए बादे पिल्मा तुम बैटो सुन से कुछ बाते करनी है आज मैंने अपना वसीयत नामा तैयार करके सब कुछ मुन्ने के नाम लिख दिया यह आपने बहुत अच्छा किया और तुम्हें उसका सरपरस्त बना दिया मुझे? इस वसीयत नामे के मताबिक जब तक वो बीस परस कर नहीं हो जाता है तमाम जमीन जायदाद और इस खर की सिम्मेदारी तुम पर होगी बीस परस क्यों? यह सिम्मेदारी तुम्हें जीवन भर के लिए मानती हूँ जालता हूँ लेकिन यह भी सूचता हूँ एक दिन तुम्हारी शाजी होगी, तुम अपने घर चली जाओगी हमारी सरस्ति जैसी बेटी उमसे चिन जाएगी तो हम पर क्या बीतेगी? बाबुजी, जब नए संबंद बनते हैं तो पुराने बंदन तूट तो नहीं जाते ठीक है बेटी, लेकिन तुम्हारे सामने नई जिन्दगी की नई खुशियां होंगी कहें उन खुशियां में तुम अपने मुन्ने का भूल तो नहीं जाओगी बाबुजी यह आपने क्या कह दिया मुन्द तो मेरा अपना है और हमेशा अपना ही रहेगा बेपी, मुझे तुमसे यहीं उमीद थी आज मुझे, आज मुझे सुक की नींद आएगी लाओ, तुम से किना लाओ अज मुझे लाओ अज मुझे लाओ रखना है अज आएग यज मुझे यज मुझे आएग प्रण भॉग का प्मगनोग वो कि अपत जो भुट जा है,। हम्यून थिसके सao, कि मैंने झारेे झारे लग्योगे है,S कुछ नहीं है हलो, अरे डॉक्टर से कंदी आ जाईए, पापुछी की तब ये नमस्ते, मुझे इंस्पेक्टर तीवारी कहते है आप ही मिसेस पूनो मेना, मेरा मतलब मिसेस शेकर दीवान साथ के जमाने में मैं या सब इंस्पेक्टर था पिछली दिनों लगनों से ट्रांस्पोर होकर या आया हूँ दीवान साथ का है जी वो, बुस हो रहे है कोई बात नहीं ताम जुरूरी है, इंतजार कर लूँगा पैचित शुक्रिया वैसे आप से क्या परदा बात यह है किसी ने इस घरानी की इदत से खेलने की कोशिश की है किसने? एक अवरत है उसने दावा किया है कि इस घरानी की बहु आप नहीं वो है नहीं, यह जूट है आप ठीक कहती है लेकिन हम पोलीस वालों को सब की सुननी पड़ती है आपको सिर्फ पांच मिनिट के लिए पोलीस स्टेशन चलना पड़ेगा पोलीस स्टेशन? लेकिन.. कोई बाद नहीं इस दीवान साब उठ जाए तुमसे बूच कर चलिए ला नहीं क्या हुआ ती नहीं आज को मैं तुमने फॉन पर बात पूरी किये बगर ही फॉन देगा आपको उनकी तबर जासी है मुपाहती है जाप्र साथ जाप्र साथ? आप यहाँ? यूजी मिलने के लिए आगया है जाप्र साथ कहा है वो? अपने कमर में के चलिए बिरानाथ जानाथ बाभवजी बाभवजी झालोगण बाभवजी शेकर आपने तो कहा था कि यह सूरह है ढ़को साफ आप सब लोग उनसे कहते जिड़ेगा के लाश को हाथ न लगारे रापने भास हमेरवानी कर के सब लोग बहराजाए आपको मेरे साथ पोल स्टीशन करना होगा अब इस मामले में भी आपके बयान की जुरूरत पढ़ेगी जब तक लाश पोस्त मातम के लिए जाए तुम कमरे के बाद आपको और सुनो कोई अंदर जाने ने पाए आए आए चलो बिटे रहा हुआ मेटीए जाके बयान लिखवाया हुआ तब तक में यह मुचुदर होगा बैठो रहा हुआ हुआ है कि कर दो पर बताता हूं. रमया, रोग क्यों रही है? मुभाजी, अरे बोच्छी क्यों नहीं? ये सिपाय क्यों खड़ा है? माया, ये बहु को औहां ले गए? मेरा मुन्ना कहा है. क्या हुआ रोग साथ? अचानक शेखर की बहुजी का.. क्या हुआ? क्या हुआ उने? वो हमें हमेशे के लिए छोड़ करें. क्या? नहीं! नहीं! आपने लिए खाय जो! नहीं! इंस्पेक्टर साहब ये समचूद है! पूरब ये नहीं मैं हूँ! उसका कहना बिल्कुद सही है, इंस्पेक्टर साहब. आईए कमल बाबू. यहां तो बड़ा पेचीदा मामला दरपेश है. इनका कहना है के घर की असली बहु पूनम ये नहीं, बलकि ये खुद है. ये जूट बोल ले ये इंस्पेक्टर साहब. मैं इस ओरत को अच्छी तरह जानता हूँ. ये एक मामुली सी कैब्रेड आंसर है. ऐसी ओरत इफ शरीफ घराने को बहु कभी नहीं बनाती. इंस्पेक्टर साहब, मैं तो पहले ही अपने बैन में लिखा चुकी हूँ. कि मैं स्टेज़ पर डांस किया करती थी. और दिवान साहब ने इसलिए अपने बेटे से संबंद तोड़ दिया था. ये बास सच है कि दिवान जी ने शेकर के साथ संबंद तोड़ दिया था. लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि उनकी मौत के बाद कोई वी वारत उस घराने की बाओने का दावा करें? इंस्पेक्टर साहब, ये जरूर कोई चाल है. मैं पूनम हूँ. मैं मुन्दे की माँ हूँ. नमस्ते, इंस्पेक्टर साहब. मुझे केलाश कहते हैं. वह आप, मैंने पहले ही कहा था, बुरे कामों का इंजाम बुरा होता है. आखर कानून की गृस्प में आगी न मादवी? मादवी? जी हाँ, इंस्पेक्टर साहब. इनका स्वी नम मादवी है. पूनम? पूनम आपके लिए होगी, कमल बाबु. मेरे लिए ये मादवी थी और हमेशा मादवी रहेगी. खैस, कारूम के सामने में सच्चाई को जाहर करना अपना फरद समझता हूँ. कैसी कि ये दिवान साहग की बहुरानी नहीं, बलके मेरी दर्मपत्नी है. जूते, मकार जली. मेरे ऐसे कोई रिष्टा नहीं, कोई नाता नहीं. कमीने, एक शरीप और पर कीचर उचाहते हैं तुम्हें शर्म नहीं आती? मिस्टर कमल, ये पोलिस सिटेशन है. सुरी, इंस्पे करके आप हमारे काम में रुकावटना डालिये. क्या कह रहे थे आप? हाँ, तुम्हें ये कह रहा था, इंस्पेक्टर सहाफ, कि हम दोनों मिया बीवी काशी एक्सपेस से सफर कर रहे थे. हमारे साथ ये देवी जी और इनका बच्चा भी था. ये सब जूत है. आप चुक कि बहुत आलाज की लेकर इनके कुछ पता नहीं चला. उसी रात मुझे अकेला छोड़कर इनके बच्चे को लेकर मादवी वहां से भाग गए. नहीं, इसी बातों का विश्वास मत कीजिए. जो सच है, उस पर विश्वास करना ही पढ़ता है. मादवी बहन, मुझे कुछ नहीं काहिए. सिर्फ मेरा बच्चा दिला दो. दीरज रखो बहन, तुम्हारा बच्चा इनस्पेक्टर साहब तुम्हें वापस दिला देंगी. हां तो इनस्पेक्टर साहब, जब मैं यहां पहुंचा तो मेरा शक दुरस निकला. मादवी पूनम बनका दिवान साहब की दॉलत से खेज़ी थी. मैंने इससे बहुत कहा बहुत कहा लिकने इसने मेरे साथ आने से निकार करती है. दरसल कमल बाबु उस दिन हम मिया बीवी का जगरा इसी बात पर हो रहा था. इसका एक एक शब जूट है. यह मुझसे नजने कौन से जनम की दुश्मन ही निकाल रह है. यह दोनों मिलकर मुझे किसी जाए में पहसा रहे है. तो सच क्या है? पुनम सच क्या है? सच तो यह है. के मेरी सेली इस गार की असली बहुत पुनम. मरे चुटू. इंस्पेक्टर के आई? यस डाक्टर. वाट? जी? ओ. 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 के डाक्टर. अब तो यह मामला और भी पेचीदा हो गया. पोस्तमाटम के रिपोर्ट के मुताबिक देवान साब की मौत हाट फेल से नहीं, बलके दूद में जहर देने से हुई है. नहीं, इंस्पेक्टर साब. मेरी बीवी दौरत के लालश में मादू यशे पूरू बन सकती है. लेकिन ऐसा कभी नहीं हो सकता कि किसी की जान देने. नहीं, इंस्पेक्टर साब जूट है. इस सब जूट है. इससे कमल बाबू. माफ कीजिए. मोजवदा आलात गी रोशनी अब यहां क्या लेने आई है? को अशा नया डोगराचाने आई है? मैं निर्टोशू अजी. मैं निर्टोशू. चलिजा मेरे आखों के सामने तुने मेरा सुहाग लुटा है. मेरा गर बरबाद की है. चलिजा. मैं कहते हूँ, चलिजा है. भवी, भवी. भवी, शांत हो जाई भवी. आईए. चलिए. मैंने तु समझा तो तुभा ना पर खत्म हो क्या? अब यहां क्या करने आई हो? कमल बाब, जिस घर ने तुम्हें साहरा दिया, उसी धर की दिवार तोड़ दी. ऐसा मत कहिए. मैं बाबजी को अपने पता के समान समझती थी. मुझ पर विश्वास कीचिए. विश्वास? और तुम पर? नहीं माजवी, अब नहीं कर सकता. मैं तुम्हें विद्वा के करेल का नातक किया. किसलिए? क्या ज़रूथी इसकी? जवाब तो. बोलो, क्या ज़रूथी इसकी? मुझे मालूम है कि मैं आपकी नजरों में किर गई हूँ. मैं जो कुछ भी कहूँगी, उसका आपको विश्वास नहीं होगा. मैंने आप से कभी कुछ नहीं मांगा. मैं आज सिर्फ आप से इतना मांगती हूँ. मेरे माथे पे जो कलंक लिका है. अगर हो सके तो उसे मिटा दीजी. मैं आपकी सबसे काम लीजी जो मनाखना सबस्चुका. सबसे काम लीजी है. माथे जी, कौन है तू? आपकी असली बखु मन्ने की मफरत हो जा. मेरे कोई बखु नहीं. मुझे बखु के नाप से नफरत हो गई है. निकल जा यहां से, चली जा. अभी, शांत हो जी बखभी. चली अंधर चली. तुम यह क्यों आई? माँ की ममता खीज लगी. आज तक कहा है थी माँ की ममता? अचानक साचे जी की मौत के बाद आज तुमारी ममता जागी? कमल, इसमें इसकी भी कोई चार होगी. मैं कहती हूँ, निकाल सो इसे यहां से. भाभी, शुरा ने तुमने? मैं कर दो निकल जा? चारती थी, चली चारती थी. यहां से यहां को आई जी? इसी ने तो इस तर की बाभ मरें का दावा किया? इसने? यहां तो निहायत बच्च मन है. अपने पेट का फाथ मिटाने के लिए मेरे दावखानी में आई थी और मैंसे भाभ दिका दिया थी. इसी जेने हैं रवसार कमल, ऐसी और इस तर की बहु नहीं हो सकती. आपका ख्याल सही है का शिनाती. क्योंकि मैं जानता हूँ कि इस गर की असली बहु मर चुकी है. अगर यह सच है, तो माजी पूनम बनकर हम लोंको दूगा क्यों देती रही? अपनी सहीली को तिया वचन निभाने के लिए और ए किसके साथ तुम्हारी शादी होने वाली थी. यह क्या कह रही है तिरा जी? दीनात जी ने खुदी मुझे सब कुछ पकाया था. और वो जबीर के लाश की दावे? उस सब जूट है. माजी का किसके साथ कोई संबन नहीं. वो गंगा की तरा बवित्र, जाननी की तरा उजली ताच्यूबे, आप लोंको सब कुछ वारूं था. लेकिन उसने मुझ से सब कुछ क्यों चुपा है? उसने सब कुछ सिर्फ तुम्हें बताया. अपने इस खत में लो बढ़ो इसे. यह खत बीन अनाची के हाथ पर गया था. असलिए जानकर कहीं तुम्हें उससे नफलत न हो जाए कि खत बने चुपा लिया था. तुम दोनों का मिलन करा के जिसे सब से ज़्यादा पुछी होती है. आज भगवान में उसे उठा लिए. और इल्जाम आया उस पेचारी पर जो बिल्कुल मेर दोश है. काशी खत मुझे पहले मिला होता है. अलो, बुलाई! बाटी क्रिए भाटी दो! क्या मुझे तो? मुलना कुटि भी शिर्षी उठाला ऑबुजी टेपते हैं अई? आओ मुलना वेटी लो जाए जळाए! यडिए ज़े बाटी होता है! क्योझे है? मुलना थ अबिगा चुछी बाबुजी बाबुजी नहां तो के लिए पह्वाधा न नगी की पिछेस। श्योग रहता ढमाला ढमाला इया बपजी कर चाहज को चाहज़ का दोछ किसने लिया बिपीजी नहीं की भब मादा पलागे कंदा मैंने भबबपजी अरुपी आजा है नहीं पपी जुकती काईगे कर भ॥ी लाताइब का छोन आजिलाएदा तिलाशायत जै पप Cambridge तिलाशायत नहीं पपी छोट पोल जिले नह पप ? तब छोट पोल जोटेंगा थे वाझाज आज पप distracting म주 छोन के देगा और चुक के ज जोन आप नहीं जानू भाभी आप में जातों और सब कुछ मैं कुछ जान जाओंगा माधवी आप कुछ करोगी नहीं? बात भी नहीं करोगी यह मैं पोछे कि मैं आख क्यों आया मुझे तुम्हारा खत मिलके आख असलित मालम होगी अमें तुम वच्चन देने आंग की जैसे भी हो मैं तुम्हारे माधे से यह चूटा कलंग में टा के रहूंगा बहुत तेर हो चुकी कमर बाबू अब मेरे जीवन में कुछ नहीं रहा मैं चूटी हूँ, कलंग के नहीं, खुनी हूँ मुझसे हम नहीं सहा जाता मैं मर जाना चाहती हूँ, मर जाना चाहती हूँ अपने लिए तुम पहले भी जिन्दा ने थी मर मर के जीती रही दूसरों के लिए अब तुम्हे चीना होगा अपने लिए सिर्फ अपने लिए क्या लगा तुम्हें बकिन साथ की बातों से लोगता क्या है अब तो बहुत जल्द सारी दौनता कुकत्व में होगी मेरे कमरे में चोरी से आने का मतलब कलाश बाबू से मिलना था लेकिन मैं मैं के साथ नहीं रहता है मैंने ये कपका खर चोड़ी एक बहुत जरूरी इतला देनी थी तुमाहिए माधमीन अपने जरूम का इकबाल करता है क्या है उसने ऐसा क्यों किया किसी को बचाने के लिए ये उसने नहीं बताया लेकिन मैं जानता हूं कॉन है इसके बच्चे की आप माँ बनने वाली है चलाएवात मेरे पास अबूत है ये देखिए होने वाले बच्चे के पिता की तस्वीर आप मुझ पर इल्जाओ लगा रहे हैं मेरे इज़त से खेल आचाते हैं मेरे इस कि लिए सिर्च की बाद से आप ने पती को दिवान साथ की बेटे को पहले कभी ने देख . THE kid किलाश बावु ये तस्वीर पुर्णम के पती शेकर की है, दिवान साथ के बेटे की क्या? जी हाँ, इस असार जायर है कि आप उस घर की बहु नहीं है और नहीं आपको उस घर से कोई सबंद रहा था खालत कोई सबंद है तो किलाश बावु के साथ कमरभावो, आपको जरूर्स जारा जानकारी है मालूम होता आपका एरादा नेक नहीं है बेशक्त, एरादा नेक नहीं है लेकिन हम दोनों की मनचिल एक कैसी मनचिल? दिवान साथ की तमाम दौलत जिसे हाँसिल करने के लिए आपने शबनमका साहरा लिया और मैंने मात भीका. क्या मतलब? मतलब? मतलब बिल्कुल साफ हुए. शेकर मेरा दोस्त था, दिवान साब को मुझ पर विश्वास था. जब एक्सिडेंट के बाद पूनम और उसके बच्चे को लेने कया, उमर चुकी थी. फिर मुझे एक बेसाहरा लड़की मिली, मात भी. मैंने उसे बुड़े मावाब की मुंता का वास्ता दिया, बच्चे की जिंदगी का हवाला दिया, उसके दिल में दर्व पैदा किया. फिर उ मेरी बात पर राजी होगी, और घरवालन उसे बहु के रूप में सुईकार किया, और फिर मैंने उसे प्यार के रंग में रंगना शुरू कर दिया, उसे प्यार और सहरे की जुरूरत थी, और मुझे दिवान साथ की दौलत की. ओ, अप में समझा, मैं जानता हूँ, वाद में काफी समझदार, लेकिन आपने जो कुछ भी क्या, उससे मेरा बना-बना काम बिगड़ गया, और मैं हर्गिर बरदाश नहीं कर सकता हूँ, कि आप उस दौलत पर आश कर रहें, और मैं खामुश हूँ, क्या चाहते हैं हम, म मेरा एक इशारा हो जाए कि उस घर की असली बगु आप है, तो दिवान साफ की पत्नी आपका अपना लेगी, और सारी दौलत आप लों की, मुझे मन्जूर है, छोच लीजे, मैं काना जोँगा, मुझे मन्जूर है, तो तु तिर मिलाइए हाँ, दन, दन, इसी बात कैलाश, लेकिन तु तू तो, कैलाश, लेकिन तू तू तू, कैबल चाहिए, तू निर्दोर्श हूँ, कैलाश, यह दिन, तू ने तू ने अपना डुन हो कबोल कर लिये था, हाँ, इसलिए, कि मैं इतना बड़ा कलंग लेकर जीना नहीं चाती थी, पोलीस ने अशली गा रमया हाँ, उसने कबोल कर लिया है कि दूद में जहर उसने मिलाय था और उस कमीनी ने तुम्हेरा भी नाम लिया है उसने कहा कि जहर की शीशी तुमने दी ती यह गरासरी जूट है धवान करें यह सब जूटो लेकि मैं नहीं जाती, तुम किसी मुसीबत में पड़ो कैलाश, दुनिया में तुम्हारे सेवा मेरा कोई अपना सहारा नहीं है इससे पहले कि पुलीस यहां पहुँचे चलो, हम दोनों यहां जबाग चले चलो लो कैलाश, चलो, चलो ना जब जाए पस ओ, तो अभे तु यहां मौजूद है तु समझती है, पुलीस को धोका देकर कैलाश को दरा धमका कर मुस्के छुडा ले जाएगी वाश अपनम तुने उस घराने की बव होने का दावा करके मेरे सब कुछ लूट लिया आज मैं अपना हक लेने आएग। कल तक तो कैलाश से नफरत करती थी आज हब जमा रही है प्यार जदा रही है क्यों नजदा हूँ? इन्होंने पुलीस टेशे में बयान भी दिया है कि ये मेरे पती है और मैं इन्की पत्नी हूँ ये जूट है इन्होंने जुटा बयान दिया था कैलाश मेरे सिवक किसी का नहीं हो जगता कैलाश के पत्नी मैं हूँ मैं हूँ इनके होने मारे बच्चे की माँ शर्वर थैंक्यू मिश्य शर्णम हम आपके मुश्य की पूनना चाहते है इनके हूँ प्रणम इस्टा थोका देना इतना आसान नहीं थैंक्यू माद्वी जी इंस्पेक्टर शाब आपको दिवान साथ को खून करने और उनकी जैराद हड़ाद करने के जाल साजी में गिरफता किया जाता है और मेडाम रहे इनकी आपको भी इंस्पेक्टर साहब यह कुछ नहीं जानता यह सही करते हैं इनकी जानकारी के लिए मैंने इनका और इनकी होने बच्चे की मां का ब्याद की स्टेप्ट अगार्डन में रिकॉड कर लिया कर लिये तो सुना के बता दूँ शायद तुरी की जानकारी भी हो जाए थैंक यू मिस्टर कमल आपकी वजा से फतरनाख मुझरिम बगड़ा गया और एक निर्दोश इस तरी के सम्मान की रक्षा हो सकते हैं कमल जागो आपको धने देने के लिए मेरे पास शक्त नहीं है किस बात किने आपने मेरे माते से कलम का दाग मिटाकर मुझकर जो एसान किया है उमें कभी नहीं भूल सकती माजवी एसान नहीं ये तुम्हेरा फर्स्ट इसान कानुनी कारवाई के लिए मेरे साथ चलना हो वैसे कल सुभा हमात देगा इने लेगा आईए आई आजवी माजवी आई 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 आप ने वादाजिया थिए वाजवी आई आई लेने आई लेकिन मों तो चहली थी हाँ कहा ये तो पता नहीं लेकिन ये चिर्टी आपके नाम देने कमल पापो मेरी चाया हमेशा आपके जीवन में करहन बन कर रही इसलिए मैं जा रही है हो सके तो मुझे माफ कर दीजिएगा लेकिन लेकिन ये लेकिन लेकिन देने मादवी मादवी, कहा जा लिए? मैं तुम्हे लेने आया हूँ, घर चलो घर? किसका घर? कौन सा घर? वही घर मादवी जहां तुम्हे सहारा मिला था मन की शांती मिली थी मुन्ने की मासून माँखों में तुमने अपने भयुष के सपने देखे थे वही घर मादवी जहां चाची जी ने तुम्हे नया जीवन देने का फैसला किया था नहीं, ऐसा मत कही है, ऐसा मत कही है हाँ मादवी वही घर जहां चाची का तूटा हुआ दिल तुमारी दया की फीक मांग रहा वही गर जो कल तक तुमारी सुस्राल थी आज आज वो मेका बन चुका नहीं यह मुम्किन नहीं इस नहीं हो जगता आये रख में ये तसमें सभी तोड़के तू चली आज नर प्यार की ओड़के या चला जांगा मैं ये दिल छोड़के जिस जगा याद तेरी सताने लगे उस जगा एक पल भी फेरना नहीं इस गली में तेरा घर नहो बार्मा उस गली से हमें तो गुजरना नहीं इस गली में तेरा घर नहो बार्मा झाल झाल